हेलो बच्चों, good evening everybody, good evening, welcome to Unacademy Sapiens everybody, welcome to the channel. And आज हम हमारा लास्ट जो लेक्चर है वो लेने वाले हैं Animal Kingdom पार्ट फाइव वाला, ठीक है। आज हमारी सारी फाइलम्स फाइनली कंप्लीट हो जाएगी, इसीलिए आज का लेक्चर बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है क्योंकि काफ़ी बड़ा और काफ़ी सारा कवरेज होने वाला है। आज हम कहाँ से करेंगे? कल हमने एनालिडा तक कर लिया था, आर्थ्रोपोडा कर लिया था, मोलस्का, इकाइनोडर्मेटा, हेमिकॉर्डेटा और कॉर्डेटा। कॉर्डेटा की भी सारी क्लासेस आज कवर होने वाली है। So today's session is very very important बेटा, ठीक है। तो जो लास्ट लैब चल रहा है हमारा NCERT के रिवीजन का, उसमें Animal Kingdom का फिफ्थ पार्ट है और आज इस चैप्टर का क्लोजअप करने वाले हैं। सो आर यू रेडी बेटा? आर यू रेडी? जल्दी से बताओ, सब तैयार है? ओके बच्चों, let us start with our session. Know your educator. I am Dr Pranali Mishra, NEET UG biology educator on Unacademy. I have five plus years teaching experience and I have mentored more than 60,000 students online and offline. Okay, and ये मेरा रेफरल कोड है बेटा, Dr Pranali Mishra is my referral code. आप ये रेफरल कोड यूज़ कर सकते हैं। इससे क्या होगा, इससे आप जब भी Unacademy पे आईडी बनाते हैं, so this can be used, है ना। जब Unacademy पे आईडी बना रहे हो तब भी इस रेफरल कोड का यूज़ कर सकते हो, जब प्लस या आइकॉनिक का Subscription लेते हो तब भी इसे यूज़ कर सकते हो। और फीचर्स क्या है Unacademy के? घर से आराम से बैठ के पढ़ाई करो, अनलिमिटेड कोर्सेस लो, टेस्ट दो, live test series, PDFs, doubt sessions and what not बेटा। फिर बात रही अपनी नीट के Subscription की बेटा, तो दो टाइप के Subscription होते हैं, एक प्लस होता है और एक आइकॉनिक होता है, है ना। मैं हर क्लास में बताई है ये चीज़ आपको। तो जो प्लस होगा बेटा, प्लस का क्या बेनिफिट है कि आपको इंडिया के बेस्ट एजुकेटर, एक इंटरेक्टिव लाइव क्लास और स्ट्रक्चर्ड कोर्स मिलता है, ठीक है। और आइकॉनिक में क्या होता है, personal coach, study planner, expert guidance extra मिलता है। ये अपने सारे बेटा यूजी के Subscription है, ये प्लस वाले या आइकॉनिक वाले। सेम कोड यूज़ करना है, that is Dr Pranali Mishra, ठीक है। सेम कोड यूज़ करना है, ठीक है। आ जाओ। फिर उसके बाद एंथूज बैच ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है, आप इस बैच में एनरोल कर सकते हैं। अभी इज़ द बेस्ट टाइम बेटा, बारह महीने का Subscription लोगे तो थ्री मंथ का एब्सोल्युटली फ्री मिलेगा, दैट मीन्स सेवनटीन थाउजेंड का एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली फ्री, और ट्वेंटी फोर का लेते हो तो चार मंथ का फ्री है, ठीक है। नाइन्थ मई को एक एग्ज़ाम होने वाली है, स्कॉलरशिप टेस्ट होने वाली है, जिसमें आपको प्राइजेस भी मिलेंगे, ठीक है। फिर जो NEET UG प्लस Subscription है, ये बेटा सेम थिंग है, you can write your code over here.
तो बेटा स्टार्ट करते हैं आज का बहुत बहुत important lecture. Are you ready guys? Ready हो बिल्कुल Animal Kingdom पढ़ने के लिए? बहुत बहुत अच्छे से आज अपन को सारी फाइलम्स कंप्लीट करना है, अच्छे से सपोर्ट करना, कमेंट बॉक्स में आंसर देते रहना। एक बार स्लाइड्स जारी है बेटा, सब देखते जाओ, याद है कि भूल गए हो? ठीक है, कमेंट बॉक्स में बताओ फ्लैट वॉर्म किसको बोलते हैं, which phylum is known as flat worm. ठीक है, दूसरी चीज मैम को जल्दी से बता दो बेटा, क्या बताओगे कि रेस्पिरेटरी सिस्टम कौन सी फाइलम से आना शुरू हुआ था? रेस्पिरेटरी सिस्टम कौन सी फाइलम से आना शुरू हुआ था? Next, next question is Annelida का जो सर्कुलेटरी सिस्टम है, इज दैट ओपन टाइप और क्लोज्ड टाइप? बताओ एनालिडा का ओपन है कि क्लोज है? और तुम्हें पता ही है बेटा ट्रिप्लोब्लास्टिक लेयर आनी प्लेटी हेलमिन्थिस से शुरू हुई थी। सूडोसिलोम किसके पास है? सूडोसिलोम एस्केलीमेंथिस के पास है। सेगमेंटेशन किस में दिखता है? सेगमेंटेशन ए ए सी में दिखता है। मैम ये सारी बातें इसलिए बता रही है ताकि बच्चों का सब कुछ रिवाइज हो जाए। बिल्कुल मैं सबके कमेंट बॉक्स में आंसर देख रही हूँ। सूडो मेटामेरिज्म प्लेटी हेलमिन्थिस में दिखता है, नोटोकॉर्ड डोर्सल होती है, है ना, और इसका जो ओरिजिन है दैट इज मीजोडर्मल, अभी आज याद रखना, ठीक है। फिर मैंने बताया था कि इकाइनोडर्म्स होते हैं, तो इसमें दोनों सिमेट्री मिलती है, रेडियल भी बायलेटरल भी। एडल्ट में कैसी मिलती है? बायलेटरल। लार्वा में कैसी मिलती है? रेडियल, ठीक है। फिर उसके बाद अगर हम आ जाएं तो मैंने बताया था फ्रेश वाटर स्पॉन्ज कौन सा है? स्पॉन्जिला है। और क्या बताया था जल्दी से बताओ। और ये बताया था बेटा कि जो सिलेंट्रेट्स हैं इनके पास क्या होते हैं, कौन से सेल्स होते हैं स्पेशल? नीडोब्लास्ट और नीडोसाइड। पर टीनोफोरा के पास ये सेल नहीं होते, इसीलिए उसको ए निडेरिया बोला। तो मैम इसके पास कौन से सेल होते हैं काम करने के लिए? इसके पास होते हैं बेटा लासो सेल्स। याद है कि नहीं याद है? इनको सी वॉलनट्स कॉम्ब जेलीज बोला। फ्लैट वॉर्म क्यों बोला? क्योंकि डोर्सो वेंट्रली फ्लैटेंड है, बिल्कुल चपटे हैं बेटा वॉर्म, ठीक है। तीनों की प्लानिंग फेल हो गई। इज द एग्जाम्पल ऑफ किसका? प्लेटी हेलमेंथिस। हेलमिंथ मतलब वॉर्म, ठीक है। इनमें डाइजेस्टिव सिस्टम इज एब्सेंट, क्योंकि डाइजेशन का काम ही नहीं है, जब खाना ही नहीं बनाना तो घर में किचन क्यों रखना, ठीक है। फिर उसके बाद हम देखते हैं कि इसमें जो डेवलपमेंट है वो इनडायरेक्ट है। Now come to Aschelminthes. Aschelminthes के पास आई सिलोम, सिलोम मीजोडर्म ही नहीं लेके आई, इसीलिए सूडोसिलोम बोला। और इसके पास जो अपना डाइजेस्टिव सिस्टम था वो आने लग गया। यहाँ पे मेल और फीमेल होने लग गए। फीमेल होती है बड़ी, है ना, फीमेल होती है सीधे एंड वाली, और फीमेल से डरता है मेल, इसलिए अपनी पूंछ अंदर कर लेता है बेटा। फीमेल तो फीमेल है। फिर मैंने बताया था कि ये जो डॉक्टर के सिंबल पे ये जो वॉर्म रखते हैं, दिस इज गीनिया वॉर्म और ड्रैकुला मेडिनेंसिस, है ना। फिर उसके बाद क्या प-, पता है अपन को इसके बारे में और बेटा?
एनी बेचारी अक्सर रह जाती है, एनी बेचारी अक्सर रह जाती है। एनालिडा पढ़ लिया था, ठीक है। इसमें पैरापोडिया सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो स्विमिंग में हेल्प करता है, क्योंकि पैरापोडिया सिर्फ और सिर्फ उनमें मिलता है जो एक्वेटिक एनालिड्स होते हैं। मोर ओवर हमने देखा कि जो एनालिड्स होते हैं इसमें कौन सी पिगमेंट रहती है, इरिथ्रोक्रूरोनिन रहती है, हीमोग्लोबिन नहीं रहता, आरबीसी नहीं रहती है, ठीक है। फिर मैंने बताया था हीरो के पास फेरे का टाइम नहीं था। हीरो के पास फेरे का टाइम था क्या बेटा? हीरो के पास फेरे का टाइम नहीं था। आर्थ्रोपोडा बता दिया था कि इसके पास से क्या आना शुरू हो गया, इसके पास से रेस्पिरेटरी सिस्टम आना शुरू हो गया, ठीक है। मुझे आर्थ्रोपोडा बता दो कि ग्रिगेरियस पेस्ट कौन सा होता है आर्थ्रोपोडा में, ठीक है। ललिता बॉम्बे स्टोर आकर बटर पहले मत लेना, ठीक है। फिर मुझे बताओ कि जो हाउस फ्लाई होती है उसके यंग वन को क्या बोलते हैं, हाउस फ्लाई के यंग वन को क्या बोलते हैं? मैम और भी तो चीज़ें बताई थी इसमें, बिल्कुल बताई थी, मैंने बोला था इस पेज पे ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। लिमुलस क्या होता है? लिविंग फॉसिल होता है, उसको क्या बोलते हैं? किंग क्रैब बोलते हैं। Coxal glands are present in scorpion, Malpighian tubules in insects and green gland in prawn, बताया था ना। इसमें कौन सी पिगमेंट होती है? हीमोसाइनिन। बहुत कम बच्चों ने मुझे बताया कि मैगट होता है। किस किस ने बताया बेटा? ठीक है, कुसुम ने बताया है और श्रद्धा ने बताया है, वेरी गुड साइमा, ठीक है। हाउस फ्लाई के यंग वन को क्या बोलते हैं हम? मैगट्स बोलते हैं, वेरी गुड, ओके। फिर उसके बाद जो सीसी फ्लाई होती है अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस का वेक्टर होती है। फिर हमने सबके माउथ पार्ट्स भी पढ़ लिए थे, ठीक है। फिर मुझे ये बताओ कि जो प्रॉन होता है वो इंसेक्ट होता है, एरेक्नीड होता है कि क्रस्टेशियन होता है। फिर आ जाते हैं सेकेंड लार्जेस्ट फाइलम पे। सेकेंड लार्जेस्ट फाइलम कौन सी होती है? Second largest phylum is Mollusca. First largest कौन थी? आर्थ्रोपोडा था। ये टेरेस्ट्रियल जमीन पे भी रह लेती है, पानी में भी रह लेती होती है, या फिर फ्रेश वाटर, दोनों, सॉल्टी में भी फ्रेश में भी। अब तुम आठ पॉइंट जैसे नई फाइलम आए तुम लोग मुझे बता दिया करो। मैडम को चार दिन हो गए तुम्हें समझाते समझाते, मैम को चार दिन हो गए तुम्हें समझाते समझाते कि मोलस आठ पॉइंट क्या क्या होते हैं। तो आठ पॉइंट कौन से होते हैं बेटा? सबसे पहले तो इसका बॉडी लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन बताओ कि organ system body level of organisation है। उसके बाद इसकी सिमेट्री क्या होती है? बायलेटरल, क्योंकि रेडियल तो सिर्फ सीसीई की थी। फिर बताओ सेगमेंटेशन होता है क्या? ए ए सी, ए ए सी में तो segmentation is not present, A A C में सेगमेंटेशन इज नॉट प्रेजेंट, ठीक है। तो ए ए सी में, ए ए सी में सेगमेंटेशन प्रेजेंट है, तो मोलस्का में सेगमेंटेशन इज एब्सेंट। और क्या पता है? डाइजेस्टिव सिस्टम है, बिल्कुल है, सर्कुलेटरी है, रेस्पिरेटरी है, ठीक है, सारे सिस्टम्स आर प्रेजेंट, ठीक है बेटा, सारे सिस्टम्स इसमें प्रेजेंट होंगे।
और क्या पता है, नोटोकॉर्ड नहीं होगी क्योंकि नोटोकॉर्ड तो आखिरी के दो में ही प्रेजेंट है, ठीक है। तो सीलोम होगी क्या? बिल्कुल होगी सीलोम। एनालिडा के बाद सब में सीलोम है, प्लेटीहेलमिन्थिस के बाद सब ट्रिप्लोब्लास्टिक है। ये आठ पॉइंट तो तुम्हें मुझे बताने चाहिए, ठीक है। अब इकाइनोडर्मेटा जैसे शुरू होगा पॉइंट लिखना शुरू कर देना। अब देखो मुझे ये बताओ कि जो पोरीफेरा था उसका, पोरीफेरा का जो स्केलेटन, इज एवरीथिंग ऑडिबल बच्चों? Audible and visible? Quick, audible है, विजिबल है क्या बच्चों? जल्दी से बता दो कमेंट बॉक्स में। ऑडिबल है, विजिबल है गाइस? चलो so let us start back बेटा। सभी बच्चे अपने ग्रुप्स में डाल दो कि वापस से क्या हो गई है, क्लास स्टार्ट हो गई है। जो भी बच्चे ग्रुप्स में जिसको जहाँ जहाँ से आज के यूट्यूब चैनल की लिंक मिली थी, जल्दी से बच्चों को इन्फॉर्म कर दो कि क्लास स्टार्ट हो गई है। There some there was some problem with the network बेटा, नेटवर्क के साथ कोई प्रॉब्लम थी, हम फिर से शुरू कर रहे हैं, ठीक है, फिर से शुरू कर रहे हैं बच्चों, जल्दी से आ जाओ। तो हम मोलस्क पे थे, हाँ, तो मैं तुम्हें ये चीज़ बता रही थी कि देखो ये मेंटल है, ठीक है, और ये क्या है अपना विसरल हम्प है। इन दोनों के बीच की जो कैविटी होती है ये पूरी, इसको बोलते हैं मेंटल कैविटी, ठीक है। और फिर उसके बाद ये जो फाइल लाइक रेस्पिंग ऑर्गन रहता है जहाँ से वो खाना खाता है, ठीक है। चलो वेलकम बैक बेटा, so sorry for the inconvenience, so sorry for the inconvenience. अब पता नहीं बेटा नेट ने धोखा दे दिया था आज, ठीक है। चलो आ जाओ। तो ये जो फाइल लाइक रेस्पिंग ऑर्गन रहता है, देखो फाइल की तरह दिखता है, है ना, फीडिंग, खाना खाने में मदद करता है, जो मोलस्का का फेवरेट काम होता है उसको रेड्यूला बोला है, ठीक है। और फिर जो फेदर लाइक गिल्स कहाँ पे मिलते हैं, मेंटल कैविटी में। तो देखो ये मेंटल कैविटी है, इसमें दिख रहे हैं फेदर लाइक गिल्स, ये हो गई अपनी, ठीक है। अब अपन को इसका एग्जाम्पल देखना, ये है पाइला और ये है ऑक्टोपस। ऑक्टोपस को क्या बोलते हैं, डेविल फिश बोलते हैं, ठीक है। ऑक्टो का, ऑक्टोपस को डेविल फिश बोलते हैं। अब एग्जाम में क्वेश्चन आता है, ठीक है, एग्जाम में क्या क्वेश्चन आता है बेटा सबसे ज़्यादा कि कौन सा नाम के पीछे फिश है पर वो पाइसेस को बिलोंग नहीं करता। तो तुम यही देख लो कि जो सेपिया है कटल फिश, इसके नाम के पीछे फिश है पर ये मोलस्क है, ठीक है। ऑक्टोपस के नाम के पीछे डेविल फिश है पर ये क्या है, ये भी मोलस्क है, तो इसका ध्यान रखना, ठीक है। और एक अपन ने पढ़ा था सी फर, कहाँ पढ़ा था सी फर, जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताओ, ठीक है। Ephyaltia is a sea hare, Dendryptilium is tusk shell. इसको याद कैसे करना है, देखो ये नियोप्लीना है, ठीक है, दिस इज नियोप्लीना, इसको याद कैसे करते हैं? तो इसको याद करने की हिंट बताती हूँ। फिर से ऑक्टोपस देखेंगे आप चाय पी लो, ठीक है, फिर से ऑक्टोपस देखेंगे आप चाय पी लो। तो फिर मतलब पिंक्टाडा, से मतलब सीपिया, ऑक्टोपस से तो ऑक्टोपस याद रहेगा ही। और क्या याद रखना है, देखेंगे इसे डेंटेलियम, आपसे एप्लाइशिया, चाय से चीटोप्लूरा, और फिर पी से पाइला और एल से लॉलीगो। याद रहेगा कि नहीं रहेगा? फिर से ऑक्टोपस देखेंगे, आए आप चाय पी लो। चलो अब प्यार से बेटा दूसरी फाइलम स्टार्ट करते हैं, दैट इज इकाइनोडर्मेटा, ठीक है। अब इकाइनोडर्मेटा का जो एंडोस्केलेटन है, अभी तक हम बार बार एक्सोस्केलेटन की बात कर रहे थे, अब हम कौन से स्केलेटन की बात कर रहे हैं, इस चीज का ध्यान दो, एंडोस्केलेटन। बेटा जो भी आठ पॉइंट हैं इकाइनोडर्मेटा के, तुरंत कमेंट बॉक्स में शुरू करो बताना, लाइक अ गुड स्टूडेंट। आठ पॉइंट बताना शुरू करो, ठीक है। Very good Anuj, very good. देखो कम ही लोगों ने मेरी बात मानी है, कम ही लोगों ने बात मानी है कि जो, अ, मैंने बोला था कि बता देना तुरंत ही नई फाइलम आए वैसे, है ना। बहुत अच्छा करा नई फाइलम की बता के तुमने। चलो तो इकाइनोडर्मेटा की बॉडी के लिए organ system level of organisation होगा। सी सी ई में रेडियल मिलती है। अरे मैम ई तो क्या है, रेडियल, इकाइनोडर्मेटा। इसका जो एडल्ट होगा वो क्या होगा, एडल्ट होगा, बताओ, the adult will be what बेटा, बायलेटरल, और उसके बाद लार्वा क्या रहेगा, रेडियल, ठीक है। फिर ट्रिप्लोब्लास्टिक होगा, सिलोमेट होगा, डाइजेस्टिव सिस्टम क्या रहेगा, कंप्लीट रहेगा, माउथ रहेगा, एनस रहेगा। इसका सबसे इंपॉर्टेंट फीचर है वाटर वैस्कुलर सिस्टम। देखो सीधी सी बात है, जब पोरीफेरा था इसमें कौन सा सिस्टम था, वाटर कैनाल सिस्टम था। बार बार एग्जाम में इन दोनों में डिफ्रेंशिएट करने को पूछते हैं। इकाइनोडर्मेटा में क्या था, वाटर वैस्कुलर सिस्टम था। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, है ना, वाटर वैस्कुलर। अब जो इकाइनोडर्म्स हैं जैसे स्टार फिश, इनमें बहुत ज़्यादा पावर होती है रीजनरेशन की। बचपन से जिस फिश को तुम्हें सबसे देखो, अब इसका नाम है star fish but it is not Pisces, ये क्या है, इकाइनोडर्म है। इसके पास रीजनरेशन की बहुत ज़्यादा कैपेसिटी है। फॉर एग्जाम्पल ये स्टार फिश है, ये घूम रही है, इसके पास में इसका दुश्मन आ जाएगा, है ना, प्रे आ जाएगा, ठीक है, प्रीडेटर आ जाएगा, ये प्रे है, उसको मारने आएगा, तो वो उसको डराने के लिए अपना एक आर्म, पांच होती है ना, एक आर्म छोड़ के भाग जाती है, तो सामने वाला क्या हो जाएगा, डर जाता है, ठीक है। तो this phenomena is known as autogamy. इस फिनोमिना को क्या बोलते हैं हम, इस फिनोमिना को बोलते हैं ऑटोगैमी, ठीक है। इस चीज का बहुत अच्छे से ध्यान रखना। दूसरी बात बेटा, दूसरी बात ये कि सी कुकुम्बर करके होती है, ठीक है, जब है ना इसको गुस्सा आता है या फिर जब ये अपने प्रीडेटर से डर जाती है तो पता है उसको भी डराने के लिए क्या करती है, पूरी इंटरनल ऑर्गन बॉडी के, है ना, इंट-, पूरा डाइजेस्टिव सिस्टम जो है बॉडी का बाहर निकाल देती है। तो इतना गंदगी देख के कोई भी डर जाएगा, इतना गंदगी देख के कोई भी डर जाएगा। इस प्रोसेस को एविसरेशन बोलते हैं, ठीक है। इसमें एक्सक्रीटरी सिस्टम एब्सेंट होता है, ये ध्यान रखना, एक्सक्रीटरी सिस्टम इज एब्सेंट। अभी तक अपन ने एक्सक्रीटरी के बहुत सारी चीज़ें याद करी थी, इसमें फ्लेम सेल्स, प्रोटोनेफ्रीडिया इसमें एब्सेंट है, ठीक है। सेक्सेस सेपरेट होते हैं, एस्केलीमेंथिस के बाद ही सेपरेट होने लग गए। रिप्रोडक्शन अब बड़े ऑर्गेनिज्म में सेक्सुअल ही होगा। फर्टिलाइजेशन इसमें एक्सटर्नल है। अच्छा मुझे बताओ कि प्लेटीहेलमिन्थीस में जो फर्टिलाइजेशन था दैट वाज एक्सटर्नल और इंटरनल। फिर जो डेवलपमेंट है वो इनडायरेक्ट है। इनडायरेक्ट है मतलब लार्वा बनेगा जो एडल्ट के जैसा नहीं दिखेगा। इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट अगर है तो एस्टेरियास है, स्टारफिश, ठीक है, कुकुम्बर, कुकुमेरिया है, दैट इज सी कुकुम्बर, ठीक है। तो इसको कैसे याद करेंगे? ऑफिस आंटी आस्क्ड एक कुकुम्बर, ऑफिस में आंटी आस्क्ड एक कुकुम्बर, कि आंटी जो थी ऑफिस में उन्होंने बोला एक कुकुम्बर दे दो। वेरी गुड बेटा, जिसने भी इंटरनल बताया बहुत अच्छा बताया। ओफिन्यूरिया, एंटीडॉन, एस्टेरियास, इकाइनस और कुकुमेरिया, ये इसके एग्जाम्पल याद करने का तरीका है, ठीक है। दिस इज एस्टेरियास, तुम्हें पता ही है, स्टारफिश, ये क्या हो गया, ओफ्यूरा हो गया, ये ब्रिटल स्टार हो गया और ये सी लिली हो गया। ये NCERT में नहीं है पर मैंने बना दिए ताकि तुम्हें देख के अच्छा लगे, पता चले, ठीक है। ओ, ये होता है ओफियोथ्रिक्स, ठीक है। अब आ-, आखिरी जो फाइलम है छोटी वाली वो हेमिकॉर्डेटा है। कॉर्डेटा एक बहुत बड़ी फाइलम है, इसीलिए मैंने उसको याद करने के लिए एक बहुत सुंदर सा चार्ट बना दिया है, ठीक है। इतना सुंदर सा चार्ट है कि तुम उसको तुरंत रिवाइज कर लोगे। तो अभी हेमिकॉर्डेटा पढ़ो, फिर तो अपना ऐसे ही कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। अब पहले तो क्या होता था कि हेमिकॉर्डेटा को बोल देते थे कि ये कॉर्डेटा के अंदर की ही एक फाइलम है। मतलब पहले क्या होता था कि हेमिकॉर्डेटा एक सब फाइलम थी अंडर द फाइलम कॉर्डेटा, पर लेकिन फिर इसको बाद में समझ में आया कि नहीं नहीं नहीं, ये तो नॉन कॉर्डेट्स है। तुम्हें पता है ना, पोरीफेरा से लेके हेमिकॉर्डेटा तक सब क्या होते हैं, नॉन कॉर्डेट्स होते हैं, सिर्फ कॉर्डेटा ही कॉर्डेट होती है। ये बात तो बताने की ज़रूरत नहीं है। चलो अनुज एजे बेटा बहुत बढ़िया है ना, तुमने फिर से टाइप करके दिए सारे फीचर्स, दैट इज अमेजिंग। चलो अब इस फीचर के बारे में देखो तो इसमें organ system of level of organisation है, सिमेट्री बायलेटरल है, ट्रिप्लोब्लास्टिक है, सीलोमेट है, सब कुछ है बेटा इसमें। इसमें सारे सिस्टम प्रेजेंट है, डाइजेस्टिव, रेस्पिरेटरी, एक्सक्रीटरी।
ये आठ पॉइंट तो हमने पहले दिन ही याद कर लिए थे, चलो आज कुछ नया पढ़ते हैं, ठीक है। तो इसकी जो बॉडी होती है बेटा, है ना, टंग वॉर्म बोलते हैं इनको, ऐसे अजीब सा वॉर्म दिखता है, जैसे तुमने टंग देखी हो ना, टंग का शेप वैसा, ठीक है, ऐसा कुछ शेप होता है इसका। तो जो बॉडी होती है वो सिलेंड्रिकल होती है। मुझे बच्चे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि जो हमने सिलेंट्रेटा पढ़ा था उसमें दो फॉर्म पढ़े थे, पॉलिप और मेड्यूसा। तो पॉलिप सिलेंड्रिकल था कि मेड्यूसा सिलेंड्रिकल था? कमेंट बॉक्स में सब बच्चे बताना, बिल्कुल भी आलसी नहीं करना। Very good Naira, very good. चलो, तो इसकी जो बॉडी होती है तीन पार्ट में डिवाइडेड होती है, प्रोबोस्किस, कॉलर और टंग, ट्रंक। इस पेज पे से सबसे ज़्यादा दो क्वेश्चन आते हैं। एक होता है कि worm like marine animals, marine मतलब तुम्हें पता है, मरीन मतलब जो हंड्रेड परसेंट सॉल्टी वाटर में ही मिलेंगे। तो मैंने तुम्हें एक और फाइलम बताई थी दैट वाज एक्सक्लूसिवली मराइन। तुम मुझे बताओ कि कौन कौन सी फाइलम्स जो होती है एक्सक्लूसिवली मराइन होती है, जो बिल्कुल सिर्फ और सिर्फ सॉल्टी वाटर यानी सी में मिलती है, ये मुझे बता दो। तो और एक तो ये पूछते हैं इसके बारे में, दूसरा पूछते हैं प्रोबोस्किस के बारे में कि प्रोबोस्किस किस में होता है, तो हेमिकॉर्डेटा में होता है। सर्कुलेटरी सिस्टम क्या है, ओपन टाइप है, जो भी ऑर्गन्स हैं बिल्कुल आराम से नहाते रहते हैं ब्लड में। रेस्पिरेशन कैसे होता है, पानी में रहता है तो गिल्स से होता है। अब जो प्रोबोस्किस है उसमें एक ग्लैंड होती है दैट इज प्रोबोस्किस ग्लैंड, और ये एक्सक्रीटरी ऑर्गन है। बेटा this is very important, exam में इसके पूछे जाने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। सेक्सेस तो अब सेपरेट ही होने लग गए हैं बड़े टाइम से, ठीक है। डेवलपमेंट अभी तक इनडायरेक्ट ही चल रहा है, बहुत कम ऐसे हैं जिसमें डायरेक्ट होगा, ठीक है। और फर्टिलाइजेशन इसका क्या है, एक्सटर्नल है। कोई मुझे बता सकता है कि इसके पहले जो हमने फाइलम पढ़ी थी इकाइनोडर्मेटा, उसमें जो फर्टिलाइजेशन था वो इंटरनल था कि एक्सटर्नल था? मैं देखना चाहती हूँ किन किन बच्चों ध्यान से पढ़ रहे हैं। इसके एग्जाम्पल बहुत ईजी से लर्न हो जाते हैं, ग्लॉसस ग्लॉसस, बेलेनोग्लॉसस और सेकोग्लॉसस। देखो ये टंग जैसा दिखता है, ठीक है। तो दिस इज प्रोबोस्किस हेड, और ये हेड है, प्रोबोस्किस है और ये कॉलर, ठीक है। चलो नेक्स्ट पे आ जाओ, फाइलम कॉर्डेटा है ना, कॉर्डेटा। अब ये वाली phylum is very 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 important, क्योंकि हम भी इसमें आते हैं और इसमें से क्वेश्चन, मतलब देखो ये समझने के लिए बड़ी ईजी है, पर इसमें ना चीज़ें याद करने के लिए बहुत है, ठीक है। तो सबसे पहले कॉर्डेटा को कॉर्डेटा क्यों बोला? देखो इसमें सारे अगर अपन आठ पॉइंट याद करें तो क्या होगा। सबसे पहले इसमें organ system, level of body organisation मिलेगा। क्या मिलेगा बेटा? Organ system. फिर उसके बाद ये ट्रिप्लोब्लास्टिक होगा, इसके बाद ये सिलोमेट होगी, इसके बाद इसमें ए ए सी, सी मतलब कॉर्डेटा, कॉर्डेटा मतलब सेगमेंटेशन होगा।
सिमेट्री क्या होगी? बायलेटरल होगी। इसमें डाइजेस्टिव सिस्टम भी मिलेगा, रेस्पिरेटरी भी मिलेगा, सर्कुलेटरी भी मिलेगा, ठीक है। और इसमें सबसे बड़ी बात है कि नोटोकॉर्ड भी मिलेगी। तो ये आठ पॉइंट तो हमने वैसे ही याद कर लिए हैं, ठीक है, ये चीज़ तो हमने वैसे ही याद कर लिया है। अब सुनो, ठीक है, अब कॉर्डेटा और नॉन कॉर्डेटा में डिफरेंस होता है, एक वर्टिब्रेटा और नॉन वर्टिब्रेटा में डिफरेंस है। बच्चे हमेशा इसी में कंफ्यूज होते रहते हैं, ठीक है। देखो, जो पोरीफेरा से लेके हेमी कॉर्डेटा तक आए वो सब नॉन कॉर्डेट थे, कॉर्डेटा वाले कॉर्डेट थे। अब मैं तुम्हें वर्टिब्रेटा और नॉन वर्टिब्रेटा में भी डिफरेंस बताऊंगी। पहले ये सुनो कि कॉर्डेटा किसको बोला। तो कॉर्डेटा मतलब कॉर्डेट्स है ना, जो इसके अंदर एनिमल आते हैं उनको कॉर्डेट बोलते हैं। तो कॉर्डेट सिर्फ उन्हीं को बोला जिसमें तीन कैरेक्टरिस्टिक फीचर थे। दिस इज सो इंपॉर्टेंट बेटा, इस पेज का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही है, ठीक है। इस पेज का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि कॉर्डेट्स के फीचर क्या होते हैं। तो एक तो नोटोकॉर्ड होना चाहिए, प्रेजेंस ऑफ नोटोकॉर्ड किसी भी स्टेज ऑफ लाइफ में हो, एम्ब्रियो में हो, ठीक है, लार्वा में हो, एडल्ट में हो, कभी भी हो, पर लाइफ में एक टाइम नोटोकॉर्ड होना चाहिए। फिर बेटा नोटोकॉर्ड और नर्व कॉर्ड में डिफरेंस होता है, ये मैं तुम्हें बताऊंगी अभी, ठीक है। तो जो डोर्सल हॉलो नर्व कॉर्ड, तो जो नर्व कॉर्ड होती है बेटा that should be dorsal, ventral नहीं होनी चाहिए, हॉलो होनी चाहिए, मतलब सॉलिड नहीं होनी चाहिए। तो डोर्सल होलो को याद रखना, बच्चे इसको इग्नोर करते हैं, इसे इग्नोर नहीं करना, डोर्सल होलो नर्व कॉर्ड। फिर paired pharyngeal gill slits, paired मतलब हमेशा पेयर में होना चाहिए, मतलब बीस हो सकते हैं गिल्स, इक्कीस कभी नहीं हो सकते क्योंकि पेयर्ड है तो हमेशा इवन नंबर मिलेगा। फेरेंजियल मतलब फेरिंग्स के पास है ना, गिल स्लिट्स, पोर्स होते हैं गिल्स के लिए। तो तुम बोलोगे मैडम मेरे में तो नहीं है फेरेंजियल गिल स्लिट्स, मुझे तो ये कॉर्डेटा बोल रहे हैं। तो ऐसी बात है बेटा कि लाइफ में किसी भी एक टाइम पे होना चाहिए। तो जब तुम्हारा एम्ब्रियो डेवलपमेंट चल रहा होगा, है ना, जब तुम एम्ब्रियो होंगे, फीटस होंगे, तब तुम्हारी लाइफ में एक बार आया होगा। ये बच्चे अभी इलेवेंथ के तो नहीं समझ पाएंगे, पर ट्वेल्थ वाले समझ जाएंगे बेटा कि ऑन्टोजेनी रिकैपिचुलेट्स फाइलोजेनी, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ बेटा? इसका मतलब ये हुआ कि जब तुम, जब फीटस में डेवलपमेंट चलता है ना, तो जो अर्थ की हिस्ट्री होती है और एम्ब्रियोलॉजिकल हिस्ट्री होते हैं, ये कोरिलेटेड होते हैं, ठीक है। तो ये तुम्हें ध्यान रखना है। इसके अलावा इनके पास क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम होता है, ओपन तो उनके पास था आर्थ्रोपोडा के पास है ना, इसके पास क्लोज्ड है। इसके अलावा एक पोस्ट एनल टेल होती है। बच्चे चिल्ला रहे मैम टेल भी नहीं है हमारे पास, पर तुमने देखा होगा कि हिप रीजन के ऊपर एक ऐसा फोसा प्रेजेंट रहता है। यहाँ अपने एडल्ट्स के पास टेल हुआ करती थी, in the course of evolution वो टेल हट गई, पर होती थी। तो जो कॉर्डेटा होता है वो ग्रीक वर्ड से ओरिजिनेट हुआ है, कॉर्डा, और एटा। कॉर्डा मतलब थिक स्ट्रिंग और एटा मतलब है, तो जिसमें थिक स्ट्रिंग होती है, थिक स्ट्रिंग मतलब क्या, नोटोकॉर्ड। तो जिसमें नोटोकॉर्ड है उसको कॉर्डेटा बोला। मतलब कॉर्डेटा एक ऐसे एनिमल है जिनमें नोटोकॉर्ड प्रेजेंट रहेगी। जरूरी नहीं है वो पूरी लाइफ हो, पर एक स्टेज ऑफ देयर लाइफ में तो पक्का पक्का रहेगी। अब देखो इंटरेस्टिंग बात कि अगर इस दुनिया में सौ एनिमल है तो इसमें 90 टू 95% जो एनिमल है वो नॉन कॉर्डेट है। देखो बेटा इट इज सो मतलब ईजी यार, ये तो अंडरस्टैंडिंग है कि हम कब से नॉन कॉर्डेट पढ़ रहे हैं। हमें नॉन कॉर्डेट पढ़ते पढ़ते चार दिन हो गए, कॉर्डेट हम एक ही दिन में अभी पढ़ लेंगे आधे घंटे में। मतलब मैक्सिमम तो नॉन कॉर्डेट हुए और जो तीन से पाँच परसेंट है वो क्या हो जाते हैं, वो कॉर्डेट हो जाते हैं, ये याद रखना, ठीक है। अब एक्चुअल में सुनो, नोटोकॉर्ड और नर्व कॉर्ड, बच्चे बड़ा कंफ्यूज होते हैं है ना, नोटोकॉर्ड में और डोर्सल हॉलो नर्व कॉर्ड में। तो इस चीज को बेटा है ना ध्यान से समझ लो। नोटोकॉर्ड जब तुम एमबीबीएस करोगे तो इसको पता चलेगा कि कॉर्डा डोर्सलिस बोलते हैं, पर अभी जरूरी नहीं है इसको याद करना। अभी सिर्फ इतना याद कर लो कि नोटोकॉर्ड है। नोटोकॉर्ड किससे डिराइव होती है? नोटोकॉर्ड मीजोडर्म जर्म लेयर से अराइज होती है। ये ना डोर्सली लोकेटेड है, मैंने बोला था ना तुम ऐसे हो जाओगे, उल्टे लेट जाओगे तो ऊपर वाला पार्ट डोर्सल होता है। तो ये हमेशा याद रखना कि जो नोटोकॉर्ड होती है दैट इज डोर्सल। देखो दिस इज डोर्सल। तो नोटोकॉर्ड क्या होगा कि in the embryonic stage of chordate, जब एम्ब्रियोनिक स्टेज होती है कॉर्डेट की तब सॉलिड रॉक, तुम ये देखना कि नर्व कॉर्ड क्या है, this is dorsal and hollow, पर नोटोकॉर्ड क्या है, इट इज सॉलिड। हॉलो मतलब जैसे खाली बॉटल ले ली तुमने तो बॉटल अंदर से हॉलो होती है तभी तो पानी भरते हो, लेकिन अंदर भरा हुआ कुछ है तो दैट इज सॉलिड, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, एम्ब्रियोनिक स्टेज ऑफ कॉर्डेट में सॉलिड रॉड लाइक स्ट्रक्चर दिखता है, इसको नोटोकॉर्ड बोलते हैं, ठीक है। और just below the nerve cord and above the alimentary canal. तो देखो ये नर्व कॉर्ड हो गई, ये एलिमेंट्री कैनाल हो गई, ठीक है। इसके बीच में जो होती है that is known as notochord, ठीक है, ये याद रखना, ठीक है। Just below the nerve cord है ना, ये नर्व कॉर्ड है, ये एलिमेंट्री कैनाल है, इनके बीच में जो होती है वो नोटोकॉर्ड होती है। मतलब देखो अगर तुम उल्टे लेटे हो तो सबसे पहले क्या आएगी, नर्व कॉर्ड आएगी, सबसे पहले नर्व कॉर्ड आएगी, उसके बाद क्या आएगा, उसके बाद नोटोकॉर्ड आएगा, और सबसे नीचे अगर तुम उल्टे लेटे हो तो एलिमेंट्री कैनाल आएगी, ठीक है। फिर अभी तो क्या होता है कि नोटोकॉर्ड ऐसा ही दिया है, जब बड़ा हो जाता है ना फीटस, एम्ब्रियो फीटस से जब बड़ा इंसान हो गया तुम, तो जो नोटोकॉर्ड होती है it is replaced by vertebral column.
ठीक है, it is replaced by vertebral column. अभी मैं तुम्हें इसको और डिटेल में बताऊंगी। तो मतलब बेसिकली ये तो एंडोस्केलेटन बन गया ताकि बॉडी को सपोर्ट दे पाए। बेटा देखो, बच्चे लर्न कर लेते हैं पर बच्चों के कंसेप्ट इस चीज़ को लेके बिल्कुल क्लियर नहीं होते कि नोटोकॉर्ड क्या है, नर्व कॉर्ड है क्या है। मैं बोल रही हूँ कि तुम अभी ऐसे खड़े हो, मैंने तुम्हें उल्टा लेटा दिया, तो सबसे पहले उल्टे हो तुम, है ना, तुम्हारा मुंह नीचे है, तो ऊपर आएगी बेटा सबसे पहले नर्व कॉर्ड, ठीक है। ये क्या करती है, स्पाइनल कॉर्ड फॉर्म करती है। इसके नीचे आती है नोटोकॉर्ड, जो बैकबोन वर्टिब्रल कॉलम फॉर्म करती है और बॉडी को सपोर्ट देती है। और उसके नीचे एलिमेंट्री कैनाल आती है। तुम्हें एलिमेंट्री कैनाल पता ही है, डाइजेस्टिव सिस्टम वगैरह, तो इसके लिए क्लियर रहना, ठीक है। इसका एक डायग्राम भी बताऊंगी। और देखो जो नोटोकॉर्ड रहती है दैट इज सॉलिड, तुम्हारी जो वर्टिब्रल कॉलम है वो सॉलिड है तभी तो सपोर्ट दे रही है। पर जो नर्व कॉर्ड रहती है डोर्सल और हॉलो रहती है बाद में फ्यू, और ये एक्टोडर्मल रहती है, वो मीजोडर्मल थी नोटोकॉर्ड, नर्व कॉर्ड एक्टोडर्मल रहती है, ठीक है। और ये बाद में इसमें स्पाइनल कॉर्ड वगैरह फॉर्म कर लेती है। पेयर्ड फेरेंजियल गिल स्लिट्स क्या होते हैं, हर कॉर्डेट में प्रेजेंट रहते हैं पेयर्ड लेटरल, लेटरल ध्यान देना, जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स में बता दो कि लेटरल अपेंडेजेस, लेटरल अपेंडेजेस किसमें प्रेजेंट है बेटा, फॉर लोकोमोशन, फॉर स्विमिंग किसमें प्रेजेंट है, ठीक है। तो गिल से तो समझ ही आ रहा है कि रेस्पिरेशन का काम कर रही है। अगर तुम एक्वेटिक कॉर्डेट्स देखोगे, जैसे फिशेस हैं वो पानी में रहती है तो एक्वेटिक है, और कॉर्डेट्स हैं, और लोअर कॉर्डेट्स में देखोगे तो फेरेंजियल गिल स्लिट, स्लिट पूरी लाइफ में रहते हैं, ठीक है। फिशेस में तो गिल्स रहेंगे ही, लोअर कॉर्डेट्स में तो गिल्स रहेंगे ही, पर जो कॉर्डेट टेरेस्ट्रियल है, मतलब ज़मीन पर रहने लग गए, उनके गिल क्लेफ्ट सिर्फ और सिर्फ एम्ब्रियोनिक स्टेज में दिखते हैं, लेकिन जब वो एडल्ट बन जाते हैं, बड़े हो जाते हैं, तो उनके गिल स्लिट्स नहीं दिखते, क्योंकि उनका रेस्पिरेशन किससे चल रहा है, उनका रेस्पिरेशन लंग्स से चल रहा है। बेटा पैरापोडिया रहते हैं और they are present in Annelida, ठीक है। तो फिर अगर हमको कॉर्डेट और नॉन कॉर्डेट के बीच में डिफरेंस बताना है तो कॉर्डेट को कॉर्डेटा इसलिए बोला क्योंकि नोटोकॉर्ड प्रेजेंट थी, इसमें नोटोकॉर्ड एब्सेंट थी। फिर इसकी जो नर्व कॉर्ड है, है ना, नर्व कॉर्ड के बारे में है और नोटोकॉर्ड के बारे में है। तो जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम रहता है वो कैसा रहता है, डोर्सल, हॉलो और सिंगल। इसका कैसा रहता है, वेंट्रल, सॉलिड और डबल। ये याद रखना, ये सब में डिफरेंस है। जो फेरिंग्स रहता है उसमें परफोरेशन रहता है गिल स्लिट्स का, इसमें गिल स्लिट्स एब्सेंट रहते हैं। हार्ट इज वेंट्रल। तुम जब उल्टा लेट रहे हो तो तुम्हारा हार्ट तुम्हारी बैक पे आता है कि तुम्हारी चेस्ट पे आता है? चेस्ट पे आता है ना हार्ट। तो अपना हार्ट क्या है, वेंट्रल है, पीठ वाला पोर्शन डोर्सल है। इसमें अगर प्रेजेंट है तो डोर्सल रहेगा। इसमें post anal tail is present, इसमें post anal tail is absent, ठीक है।
ये बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है बेटा डिफरेंस। कोई इलेवेंथ का बच्चा हो जिसको अभी स्कूल की एग्जाम देना है वो तो इसको आंख बंद करके लर्न कर लो, क्योंकि एग्जाम में तो आएगा ही आएगा। अगर हमें स्ट्रक्चर देखें तो मैंने बोला था सबसे ऊपर क्या रहती है, नर्व कॉर्ड, इसके नीचे रहती है नोटोकॉर्ड, ठीक है, और फिर रहती है एलिमेंट्री कैनाल। इस ये nerve cord, notochord, alimentary canal. Nerve तो हो जाएगी स्पाइनल कॉर्ड बना लेगी, नोटोकॉर्ड बैकबोन या वर्टिब्रल कॉलम बना लेगी, और ये रहेगी पोस्ट एनाल टेल, ठीक है। ये कॉर्डेटा का डायग्राम है, ठीक है, ओके। चलो अब मैडम ने ये डायग्राम बना तो दिया है तुम्हारे लिए इसको इजी समझाने के लिए, पर प्लीज़ थोड़ा सा हैंडराइटिंग को समझने का ट्राई करो, although I will be explaining you, है ना, बहुत गिब्रिश लिखा है। तो अगर हम देखें कि जो हमारी फाइलम है, जो हमारी फाइलम है कॉर्डेटा, ठीक है, तो कॉर्डेटा हो गई फाइलम। अब इस कॉर्डेटा को दो ग्रुप में डिवाइड करते हैं, एक होता है प्रोटोकॉर्डेटा, है ना, और एक होता है यूकॉर्डेटा। प्रोटो मतलब पुराना, प्रिमिटिव, तो जो प्रिमिटिव कॉर्डेट होते हैं उनको प्रोटोकॉर्डेटा बोलते हैं, जो न्यू है, जो ट्रू कॉर्डेटा है उसको यूकॉर्डेटा बोलते हैं। ये किस बेसिस पे ग्रुप्स में क्लासिफाई करा? ये इस बेसिस पे क्लासिफाई करा बेटा कि इसमें हेड ना ब्रेन प्रेजेंट है कि नहीं, क्रेनियम प्रेजेंट है कि नहीं। तो प्रोटोकॉर्डेटा इज ए क्रेनिएटा, मतलब क्रेनियम इज एब्सेंट, क्रेनिएटा मतलब क्रेनियम इज प्रेजेंट। ये लोअर कॉर्डेट होते हैं, ये हायर कॉर्डेट होते हैं, ठीक है। अब इनको भी सब फाइलम में डिवाइड करा, तो जो प्रोटोकॉर्डेटा था उसको दो सब फाइलम में डिवाइड करा, एक है यूरोकॉर्डेटा, एक है सिफेलोकॉर्डेटा। यूरो और सिफेलो। जो यूकॉर्डेटा था उसके अंदर तो बस एक ही सब फाइलम आती है, दैट इज वर्टिब्रेटा, ठीक है, जिसमें हम आते हैं। तो जिसमें वर्टिब्रल कॉलम होता है उसको क्या बोल देते हैं, वर्टिब्रेटा बोल देते हैं। और जिसमें वर्टिब्रल कॉलम नहीं होता वो ये दोनों है बेटा, यूरो और सिफेलो, ठीक है। वर्टिब्रेटा के भी दो डिवीजन है, जिन वर्टिब्रेट्स में जॉ प्रेजेंट है उनको क्या बोलते हैं, जो एब्सेंट है, सॉरी, जिन वर्टिब्रेट्स में जॉ एब्सेंट है, गनाथा मतलब होता है जॉ, ये जॉ दिख रहे हैं, ये होता है गनाथा, ठीक है। ए गनाथा मतलब जॉ एब्सेंट है, तो इसमें जॉ एब्सेंट है। ग्नैथोस्टोमेटा, ग्नैथो मतलब, ग्नैथ मतलब जॉ, स्टोमा मतलब माउथ, तो जिसके माउथ में जॉ प्रेजेंट है वो ग्नैथोस्टोमा, तो इसमें जॉ प्रेजेंट है, ठीक है। फिर जिसमें जॉ प्रेजेंट है उसको भी दो सुपर क्लास में डिवाइड कर दिया, तो दो सुपर क्लास कौन कौन सी है, एक पाइसेस है, एक टेट्रापोडा है, ठीक है। एक बात बोलूँ, तुम्हें इतना अच्छा डिवीजन कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा जिसमें इतने प्यार से क्लासिफाई करा है। NCERT में पता है सिर्फ you Chordata को क्लासिफाई कर दिया है उन्होंने, क्रेनिएटा व्रेनिएटा नहीं बताया है, इसलिए इसको कॉपी में लिख लेना या फिर मैं इसको सेंड कर दूंगी तुम लोगों को, ठीक है। तो जो पाइसेस है या टेट्रापोडा, पाइसेस मतलब जो पानी में रहते हैं और जिसके पास फिन्स होते हैं, जैसे प्लैकोडर्मी, कॉन्ड्रिक्थाइज और ऑस्टिक्थाइज। लेकिन जो टेट्रापोडा होते हैं, टेट्रा मतलब चार, पोडा मतलब लिम्स, तो जिसमें चार वो है बेटा, ठीक है, जो चार पैर होंगे जिसमें limbs, that is known as Tetrapoda, ठीक है। तो एम्फीबियंस होते हैं, तो इसको कैसे याद करें, परम, तो पी हो गया पाइसेस इधर, ए राम, ए राम क्या होते हैं हमारे टेट्रापोडा, एम्फीबियंस, रेप्टाइल्स, एव्स और मैमल्स, ठीक है। तो ये टेट्रापोडा में आ जाते हैं। अब हमको इसको एक एक को डिटेल में पढ़ना है, पर मैंने इसको चार्ट फॉर्म में कर दिया, तो मैं तुम्हें सिर्फ चार्ट एक बार रीड करके बता देती हूँ, फिर तुम इसको अच्छे से लर्न करते रहना, मैं समझा देती हूँ, ठीक है। तो जो कॉर्डेटा थी वो डिवाइड हो गई थी यूरोकॉर्डेटा, ट्यूनिकेटा या फिर सिफेलोकॉर्डेट, मतलब यूरोकॉर्डेटा को ट्यूनिकेटा भी बोलते हैं। देखो ये जो यूरोकॉर्डेटा है इसको क्या बोलते हैं, ट्यूनिकेटा भी बोलते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद जो यूरोकॉर्डेटा और सिफेलोकॉर्डेटा ये प्रोटोकॉर्डेट्स हैं, ये लोअर वर्टिब्रेट्स हैं, ठीक है, लोअर कॉर्डेट्स हैं, ये एक्सक्लूसिवली मराइन है। तो अब तुम मुझे फाइनली एक लिस्ट बताओ, बनाओ और उसमें लिख लो कि एक्सक्लूसिवली मराइन कौन कौन से होते हैं। तो मैं बताया था ना, टीनोफोरा एक्सक्लूसिवली मराइन होता है, ठीक है। और कौन एक्सक्लूसिवली मराइन होते हैं, हेमिकॉर्डेटा एक्सक्लूसिवली मराइन होते हैं। फिर यूरोकॉर्डेटा और सिफेलोकॉर्डेटा एक्सक्लूसिवली मराइन होते हैं, ठीक है। ये एग्जाम पूछती है कि एक्सक्लूसिवली मराइन कौन कौन से होते हैं। अब जो यूरोकॉर्डेटा है और सिफेलोकॉर्डेटा, इनके बारे में सुन लो। तो यूरोकॉर्डेटा को ट्यूनिकाटा भी बोलते हैं। फिर इसमें जो नोटोकॉर्ड रहती है ये लार्वल स्टेज में रहती है, ठीक है, और सिर्फ और सिर्फ टेल में रहती है। मतलब यूरोकॉर्डेटा और सिफेलोकॉर्डेटा में भी तो डिफरेंस है। तो notochord is present in the larval tail, ठीक है। लेकिन सिफेलोकॉर्डेटा में क्या होता है, हेड से लेके टेल तक नोटोकॉर्ड प्रेजेंट रहेगी और पूरी लाइफ प्रेजेंट रहेगी। ये इन दोनों के बीच का डिफरेंस है। एग्जाम्पल यूरोकॉर्डेटा के क्या क्या है, तीन है, ए एस डी है ना, इसको याद कर लो या फिर ऐसे याद कर लो, यूरोकॉर्डेटा इज सैड, ठीक है, यूरोकॉर्डेटा सैड है। क्यों सैड है, तो साल्पा, एस्कीडिया और डोलियोलम, ये इसके एग्जाम्पल है यूरोकॉर्डेटा के। सिफेलोकॉर्डेटा का तो बस एक ही एग्जाम्पल है, इसमें जो दिया है दैट इज ब्रैकियोस्टोमा, एम्फिऑक्सिस और लेंसलेट बोलते हैं इसे, ठीक है। इनके बारे में सिर्फ इतना ही याद करना है, ठीक है। अब हम वर्टिब्रेटा के बारे में पढ़ते हैं। तो वर्टिब्रेटा के अंदर क्या आता है, वर्टिब्रेटा इधर वाले में आ रहा था ना, देखो वापस से क्लासिफिकेशन देखो, यूकॉर्डेटा के अंदर एक ही सब फाइलम आता है दैट इज वर्टिब्रेटा, इसके अंदर एग्नाथा और ग्नाथोस्टोमा आता है, ठीक है। तो वर्टिब्रेटा मतलब क्या है, इसमें जो नोटोकॉर्ड प्रेजेंट तो रहेगी पर वो सिर्फ एम्ब्रियोनिक पीरियड में रहेगी। तुम देखो ना, यूरोकॉर्डेटा में प्रेजेंट रहेगी पर लार्वा में प्रेजेंट रहेगी, टेल में प्रेजेंट रहेगी। सिफेलोकॉर्डेटा में क्या होगा, सिफेलोकॉर्डेटा में पूरी लाइफ प्रेजेंट रहेगी, और किस में रहेगी, मतलब पूरी बॉडी में रहेगी और पूरी लाइफ प्रेजेंट रहेगी, ठीक है। लेकिन वर्टिब्रेटा में प्रेजेंट रहेगी पर एम्ब्रियोनिक पीरियड में ही प्रेजेंट रहेगी, ठीक है। फिर बाद में नोटोकॉर्ड जो है रिप्लेस करके किस, कौन रिप्लेस कर देगा इसको, वर्टिब्रल कॉलम इसको रिप्लेस कर देगा एडल्ट में। अब ये वर्टिब्रल कॉलम कार्टिलेज का भी बना हो सकता है, बोनी का भी बना हो सकता है। तुम मुझे एक बात बताओ कि तुम्हारी बॉडी का जो वर्टिब्रल कॉलम है, इज दैट कार्टिलेजिनस और इज दैट व्हाट बोनी, बताओ, ठीक है। जो बेसिक कॉर्डेट कैरेक्टर्स तो सब में है, पर वर्टिब्रेटा के पास क्या क्या स्पेशल कैरेक्टर्स है? तो वर्टिब्रेटा के पास वेंट्रल मस्कुलर हार्ट है, मतलब हार्ट है मसल का बना हुआ है, वेंट्रल है मतलब आगे रीजन में प्रेजेंट है, बैक पे नहीं है, ठीक है। हार्ट में चेम्बर भी होंगे, दो होंगे, तीन होंगे या चार होंगे। किडनी प्रेजेंट रहेगी एक्सक्रीशन के लिए, ऑस्मोरेगुलेशन के लिए, और पेयर्ड अपेंडेजेस प्रेजेंट रहेंगे, है ना। पेयर्ड अपेंडेजेस या तो फिन होंगे या तो लिम्स होंगे। फिन होंगे तो उसको पाइसेस बोलेंगे, लिम्स होंगे तो उनको टेट्रापोड्स बोलेंगे। ये देखो एस्कीडिया का फोटो है, सबस्ट्रेटम से अटैच्ड रहता है ये, ठीक है। सैड है ना, सैड याद रखना, shad is the example of Urochordata. फिर देखो यहाँ पे इन्होंने डिवीजन बनाया तो है पर इतने अच्छे से नहीं बनाया है, यहाँ पे उसका तो डिवीजन ही नहीं दिया उन्होंने on the base of cranium and non acraniata, ठीक है। तो इसलिए मेरा वाला चार्ट याद कर लो, ये पूरा कंप्लीटेड नहीं है, ठीक है। फिर उसके बाद में सुनो, फिर उसके बाद में क्या होता है, पाइसेस। अब हम कहाँ आ गए, अब हम आ गए हैं कि जो तुम्हारे ये है वर्टिब्रेटा है, ये पाइसेस भी हो सकते हैं, टेट्रापोड्स भी हो सकते हैं। तो पाइसेस में अलग अलग टाइप के होते हैं ना, साइक्लोस्टोमेटा, कॉन्ड्रीक्थाइज, ऑस्टीक्थाइज, वो पढ़ना है। तो साइक्लोस्टोमेटा ऐसा पढ़ लो, कॉन्ड्रो और ऑस्टी की मैंने टेबल बना रखी है, वो टेबल तुम्हें बना दूंगी, ठीक है। तो जितने भी साइक्लोस्टोमेटा होते हैं, इनको साइक्लोस्टोमेटा क्यों बोला, साइक्लो मतलब सर्कुलर और स्टोमेटा मतलब माउथ, तो इसका जो माउथ है दैट इज सर्कुलर। उसके बाद सर्कुलर माउथ क्यों है, क्योंकि ये कोई फिश है, इसके ऊपर साइक्लोस्टोमेटा ऐसी चिपक जाती है, मतलब एक्टोपैरासाइट है। एक्टोपैरासाइट देखो ना, ये फिश है ऐसे चिपक गई, ठीक है। एक्टो मतलब बॉडी के ऊपर, बॉडी के ऊपर चिपक के पैरासाइट का काम करती है किसी किसी फिशेस पे। तो माउथ सर्कुलर होगा तो अच्छे से सक कर पाएगी। इसकी बॉडी इलोंगेटेड होती है, ऐसी लंबी सी बॉडी होती है। ये एग्जाम में पूछा जाता है। अब तुम्हें हर के गिल स्लिट्स लिखने हैं। गिल स्लिट का काम क्या है बेटा, रेस्पिरेशन करना। तुम्हें सबके गिल स्लिट्स लिखने कि किसमें कितने गिल स्लिट्स पाए जाते हैं, because choose the correct statement में ये पूछा है। साइक्लोस्टोमेटा मतलब सकिंग और सर्कुलर माउथ है, विदाउट जॉज, जॉ नहीं प्रेजेंट है, मतलब ये किस में आएगी बेटा, जॉ एब्सेंट है मतलब एग्नाथा में आएगी ये, है ना। ये पता है तुम्हें, जॉ एब्सेंट है मतलब एग्नाथा में आएगी।
और क्या बोला है इसके बारे में, इसके पास स्केल्स भी नहीं है, पेयर्ड फिन्स भी नहीं है, पर क्रेनियम है, क्रेनियम है ना, तभी इसको क्रेनिएटा में रखा। वर्टिब्रल कॉलम है तो सही, पर कार्टिलेज का बना है, मतलब ऐसी गुड़मुड़ हो जाएगी फिश, इसकी सॉलिड बॉडी नहीं हो पाएगी। सर्कुलेशन तो कॉर्डेटा में क्लोज्ड टाइप होता ही है, ठीक है। ये एक्चुअल में होती मराइन है, लेकिन जब इसको क्या करना पड़ता है, बच्चों को बर्थ देती है ये, जब अपने बेबीज को बर्थ देती है मतलब स्पाउनिंग करती है, तब ये फ्रेश वाटर में चले जाती है। पर जैसे ही बेबी को ब-, देखो खुद तो मराइन है, मतलब इसकी ऑस्मोटिक कंडीशन कैसी है, मराइन में रहने जैसी है, पर बर्थ देने के लिए जहाँ पे जाती है, है ना, फ्रेश वाटर में जाती है, तो वहाँ पे ऑस्मोटिक प्रॉब्लम होती है, तो जैसे ही स्पॉनिंग करती है कुछ दिनों में उसकी डेथ हो जाती है, ठीक है। फिर लार्वा तो वहीं पे बर्थ हो गया फ्रेश वाटर में। फिर जैसे लार्वा थोड़ा सा बड़ा होता है उसमें मेटामॉर्फोसिस होती है। मेटामॉर्फोसिस मतलब लार्वा जब एडल्ट बन जाता है तो वो वापस किसकी तरफ आ जाता है, ओशन की तरफ आ जाता है, सॉल्टी वाटर में आ जाता है, और फिर वो भी ओशन में रहने लगता है। फिर जब वो बेबी को बर्थ देता है तो वो कहाँ चले जाता है, वो फिर जाएगा फ्रेश वाटर में स्पॉनिंग के लिए। इसका एग्जाम्पल क्या है, पेट्रोमाइजोन, लैम्प्री है ना, और मिक्सिन मतलब हैगफिश, मिक्सिन मतलब हैगफिश। ये दोनों एग्जाम्पल्स आर वेरी इंपॉर्टेंट। सभी बच्चे मेरी एक बहुत इंपॉर्टेंट बात सुन लो, कल शाम को सात बजे यूट्यूब पर सेम टेली, ये सेम अपना यूट्यूब चैनल है Unacademy Sapiens, शाम को सात बजे एक गेम होने वाला है जिसका नाम है पहचान कौन। पहचान कौन में तुम्हें क्या करना है, तुम्हारे सामने एक फोटो आएगी, ठीक है, तुम्हें उस फोटो को पहचानना है, रिकॉग्नाइज करना है और उसका साइंटिफिक नेम कमेंट बॉक्स में बताना है। तो ये जितने भी साइंटिफिक, पर तुम्हें तुम्हारा काम इजी करने के लिए मैं ये बता देती हूँ कि जो भी फोटो आएगी, भले ही वो NCERT की हो या NCERT की नहीं हो, वो जो होगी एग्जाम्पल में से ही होगी। तो देख लेना बेटा पेट्रोमाइजॉन कैसी दिखती है, मिक्जीन कैसी दिखती है, और रूल ये है कि तुम्हें उसका साइंटिफिक नेम ही बताना है, कॉमन नेम नहीं बताना, ठीक है बेटा। लेंसलेट तो कुछ और है, अभी अपन ने लेंसलेट तो दूसरा पढ़ा है, ये तो लैम्प्रे है, लेंसलेट तो पीछे चले गया। ये देखो लेंसलेट, एम्फीऑक्सस और लेंसलेट, ठीक है, एम्फीऑक्सस और लेंसलेट ये किस में प्रेजेंट है, ठीक है। इसका एग्जाम्पल क्या है, सिफेलोकॉर्डेटा है, ठीक है। चलो फिर नेक्स्ट पे आते हैं बेटा, आज कैसे भी करके ये कंप्लीट करना है तुम्हें भी और मुझे भी, ठीक है। पेट्रोमाइजॉन, ये देखो पेट्रोमाइजॉन, तो इसका माउथ क्या है, सर्कुलर है, इसकी बॉडी क्या है, इलोंगेटेड है, ये इसके गिल स्लिट्स प्रेजेंट है। जल्दी से मुझे बता दो कि साइक्लोस्टोमेटा में कितने गिल स्लिट्स प्रेजेंट होते हैं, जल्दी बताओ कितने गिल स्लिट्स प्रेजेंट है। समझ ही आ रहा है कि इसका वर्टिब्रल कॉलम कार्टिलेजिनस है, तभी ऐसी गुड़मुड़ फिश है। चलो अब इसके बाद पाइसेस जो होती है मेनली दो उसमें डिवाइडेड है, एक होती है कॉन्ड्री इक्थाइस, एक होती है ऑस्टी इक्थाइस। कॉन्ड्री मतलब किसकी बनी हुई है, काट, देखो ये मैंने बहुत इजी करने का ट्राई करा है, तुम्हें चार्ट बना के तुम इस चार्ट को पढ़ लोगे तुम्हारा सब कुछ कवरेज हो जाएगा, ठीक है। वेरी गुड बेटा अदिति, अभी बहुत अच्छे, जिस जो भी सही बता रहा है बेटा, सुहेल, श्रद्धा, श्रद्धा नहीं बताया सही तुमने, गीतिका, साइमा बहुत अच्छे, ठीक है। तो बेटा कॉन्ड्रिक्थाइज होती है फिश और एक होती है ऑस्टीइक्थाइज। तो कॉन्ड्री, कॉन्ड्री मतलब होता है कार्टिलेज, इक्थाइज मतलब होता है फिश, तो जो कार्टिलेजिनस फिशेस है उसे कॉन्ड्रिक्थाइज बोलते हैं। ऑस्टी मतलब बोन, इक्थाइज मतलब फिश, तो जो बोनी फिश होते हैं उसको ऑस्टिक्थाइज बोलते हैं। तो कॉमन नेम हो गया, किसका एंडोस्केलेटन किसका बना है, तो on the basis of endoskeleton ही तो इसे दो पार्ट में डिवाइड करा, जिसका एंडोस्केलेटन कार्टिलेज का था उसको कार्टिलेजिनस फिश बोला, जिसका एंडोस्केलेटन बोनी था उसे क्या बोला बेटा, उसे बोनी फिश बोला, ठीक है। फिर हैबिटेट, हैबिटेट तो ये मोस्टली मराइन होती है, कार्टिलेजिनस फिश मराइन ही होती है, पर ये मराइन भी हो सकती है, फ्रेश वाटर भी हो सकती है, ठीक है। इसका जो स्ट्रक्चर है it is dorso ventrally flattened. तुम बताओ कौन सी फाइलम में तुमने पढ़ा था, कौन सी फाइलम में पढ़ा था कि they are dorso ventrally flattened, जल्दी से बताओ, ठीक है। और ये भी बताओ कि यूजुअली बायलेटरली फ्लैटेंड, ये बायलेटरली फ्लैटेंड होता है, ठीक है। डोर्सो देखो डिफरेंस समझो, डोर्सो वेंट्रली फ्लैटेंड ऐसा, ठीक है। देखो डोर्सल वेंट्रल फ्लैटेंड मतलब ऐसे पेपर जैसी है, बायलेटरल मतलब ऐसा, तो ऐसी लंबी लंबी फिशेस दिखेंगी, ठीक है। पोजीशन ऑफ द माउथ, इसका जो माउथ है वो वेंट्रल रहेगा, मतलब माउथ कहाँ रहेगा, नीचे की साइड रहेगा, ऐसे नीचे माउथ रहेगा। और इसका माउथ टर्मिनल है, इसका माउथ टर्मिनल है, मतलब ऐसे टर्म पे प्रेजेंट है, नीचे नहीं प्रेजेंट है, ठीक है। फिर गिल्स क्या होंगे इसमें, पांच टू सात पेयर्स ऑफ गिल्स प्रेजेंट होंगे, पर इसमें ओपरकुलम नहीं होगा। ओपरकुलम क्या होता है, ये गिल्स को कवर करके रखता है, ठीक है। और क्या होगा बेटा, तो चार पेयर्स ऑफ गिल होंगे इसमें, ठीक है। इसमें क्या होगा, ओपरकुलम होगा, मतलब कार्टिलेजिनस फिशेस में ओपरकुलम नहीं रहता है, इसमें ओपरकुलम रहता है। तो जो टाइप्स ऑफ स्केल्स बताओ, तो इसमें प्लेकॉइड स्केल्स मिलती हैं। कौन सी स्केल्स मिलती है, placoid. This is very important for exam.
ठीक है, स्केल मतलब ऐसा एक लीजन्स ऐसे ऐसा दिखता है, ये ये दिखते हैं तुम्हें, ये स्केल्स होती हैं, है ना, स्किन के ऊपर स्केल्स मिलती हैं। और ये होती है साइक्लॉइड या फिर टीनॉइड स्केल, है ना, साइक्लॉइड या फिर टीनॉइड। तो अब जो ओपरकुलम है, ठीक है, देखो इसमें क्या है, ओपरकुलम नहीं है, ठीक है, तो इसमें क्या होता है, ये कनेक्टेड है। देखो जिसमें ओपरकुलम नहीं रहता उसमें एयर और स्विम ब्लैडर भी एब्सेंट रहता है, और जिसमें ओपरकुलम होता है उसमें एयर और स्विम ब्लैडर भी प्रेजेंट होता है, ठीक है। फिर उसके बाद क्या है बेटा, ठीक है, तो high concentration of urea in the blood, ठीक है, तो इसमें बहुत ज़्यादा यूरिया रहता है बॉडी में, इसमें नहीं रहता है। किडनी इसकी कैसी रहती है, प्रोजोनेफ्रिक। अभी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है इन किडनी का टाइप समझना, पर इस बात को जान लो बेटा कि जो प्रोजोनेफ्रिक किडनी होती है ये प्रिमिटिव होती है, मीजोनेफ्रिक किडनी मतलब बीच की किडनी है, और मेटानेफ्रिक किडनी मतलब बड़ी एडवांस किडनी है, बड़ी अच्छी टाइप की किडनी है, ठीक है। फिर उसके बाद ये यूरिया सिक्रीट करती है as the excretory waste, it is ureotelic, ठीक है। और ये क्या रिलीज करती है, अमोनिया रिलीज करती है, तो ये क्या हो जाती है, अमोनोटेलिक, ठीक है। तो जो कॉन्ड्रीइक्थाइज थी दैट वाज यूरियोटेलिक, और अमोनियाटेलिक कौन सी हो गई, ऑस्टीइक्थाइज, ठीक है। इसमें claspers are present on pelvic wings, तो ये क्लेस्पर क्या होते हैं, ये कॉपुलेशन में हेल्प करते हैं। तो कॉन्ड्रीइक्थाइज सी सी मतलब कॉन्ड्रीइक्थाइज में क्लेस्पर मिलेंगे जो कॉपुलेटरी ऑर्गन है, इसमें क्लेस्पर्स एब्सेंट रहेंगे। फर्टिलाइजेशन में भी डिफरेंस है, है ना, इसमें इंटरनल फर्टिलाइजेशन होगा, इसमें एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होगा, ठीक है। इंटरनल क्यों होगा, क्योंकि क्लास्पर्स प्रेजेंट है तो इसके पास कॉपुलेटरी ऑर्गन है, तो अंदर मेल गैमेट रिलीज हो सकता है, इसीलिए इंटरनल फर्टिलाइजेशन है। इसमें नहीं हो सकता, इसीलिए एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन है। अब अगर फर्टिलाइजेशन अंदर हो रहा है तो बेबी का डेवलपमेंट भी अंदर होगा, मतलब ये वीवी पैरस होगी, और ये एग ले करेगी क्योंकि एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन में बाहर एग रिलीज होते हैं, तो ओवी पैरस। तो ऐसे चीज़ों को कनेक्ट कर करके याद करो, ये तीन चीज़ें तो तुम्हें ऐसे ही याद हो जाएगी, ठीक है। फिर उसके बाद में कुछ और पॉइंट्स भी हैं। अब इसमें क्या होता है कि जो प्लेकॉइड स्केल्स मिलती हैं बॉडी के ऊपर, है ना, तो teeth are also modified placoid scale, मतलब जो दांत है इसके पास वो भी क्या है, मॉडिफाइड प्लेकॉइड स्केल से और बैकवर्डली डायरेक्टेड है, मुंह में दांत ऐसे पीछे के तरफ दिखेंगे, ठीक है। और जो मेंबर्स है प्रीडेटर्स हैं और पावरफुल जो है, ये जितनी भी बेटा कॉन्ड्रीइक्थाइज होती हैं ये शिकारी फिशेस होती हैं, खाती है ना, बहुत ज़्यादा खतरू फिशेस होती है, खतरनाक फिशेस है, मतलब कॉन्ड्रीइक्थाइज है, कोई करंट लगा देती है, कोई खा जाती है, ठीक है।
अब इसमें मैंने बताया था कि एयर ब्लैडर एब्सेंट है, है ना। देखो यहाँ पे बताया था कि इसमें क्या होता है बेटा, एयर ब्लैडर जो है, स्विम ब्लैडर है, ये एब्सेंट है और ओपरकुलम भी एब्सेंट है, ठीक है। तो इस, इनको अगर, अगर एयर ब्लैडर एब्सेंट है तो ये तो डूब जाएगी। इसको अगर डूबना नहीं है तो स्विम करना पड़ेगा कंटिन्यूअसली ताकि डूबे ना। तो कॉन्ड्रीइक्थाइज हमेशा तुम्हें वैसे तैरती हुई, स्विम करते हुए मिलेगी। और इसमें notochord is persistent throughout the life, इसके बाद नोटोकॉर्ड परसिस्टेंट नहीं रहती, ठीक है। चलो फिर जो एयर ब्लैडर है इसमें तो प्रेजेंट है, किसमें, ऑस्टिकथाइज में। मतलब जरूरी नहीं है कि फुल टाइम स्विम करना पड़े क्योंकि एयर ब्लैडर इसको बचा ही लेगी, है ना, सिंक होने से। अब देखो इसके एग्जाम्पल्स में बच्चे यूजुअली कंफ्यूज होते हैं, इसके, इसको एग्जाम्पल में कंफ्यूज मत हो, तुम समझ जाओ कि जितनी भी खतरनाक फिशेस है वो कॉन्ड्रिक्थाइज है। जैसे देखो स्कॉलीडॉन, डॉन है भैया, लड़ाई झगड़ा मारा पीटी, इसका मतलब खतरनाक फिश है, है ना। इसको डॉग फिश या फिर शार्क बोलते हैं। शार्क के देखना टीथ बैकवर्ड प्रोजेक्टेड होते हैं। शार्क हमेशा मार देती है बेटा, शार्क किसी को छोड़ती है क्या? नहीं। तो कार्टिलेजिनस फिशेस हमेशा खतरनाक है। फिर दूसरी होती है टॉर्पीडो, मतलब इसके पास इलेक्ट्रिक ऑर्गन्स होते हैं, जैसे इसको कोई हाथ लगाता है उसको करंट लग जाता है, है ना। तो हंड्रेड से लेके टू हंड्रेड वोल्ट तक का इसके पास क्या रहता है, वोल्टेज का शॉक लगाती है, पोटेंशियल है, तो ये भी खतरनाक है, मतलब कार्टिलेजिनस ही होगी। ट्राइगॉन, ट्राइगॉन है ना, इसके पास क्या होगी, स्टिंगरे होगी, मतलब पॉइजनस स्टिंग होगी। सबको क्या करेगी, स्टिंग मार के पॉइजन से मार डालेगी वो। अगर इसका किसी को स्टिंग लग गया तो वो मर जाएगी। तुमने फाइंडिंग नीमो मूवी देखी है, उसमें ये सारी फिशेस दिखती है बेटा, ट्राइगॉन दिखती है, जेलीफिश दिखती है, रोहू दिखती है, ठीक है। तो जो स्टिंग रे होती है ये, ये भी खतरनाक है, तो ये भी कार्टिलेजिनस होगी। प्रिस्टिस, प्रिस्टिस मतलब सौ फिश, सौ मतलब आरी होती है। तुमने आरी में देखा है ऐसा ऐसा होता है जिससे लकड़ी वकड़ी काटते हैं, तो इसी, इसके जो दांत होते हैं वो आरी के तरह दिखते हैं, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, सौ फिश बोलते हैं। तो ये भी खतरनाक हुई बेटा, किसी को चबा लेगी तो वो तो मर जाएगा, तो ये खतरनाक है, मतलब ये भी कॉन्ड्रिक्थाइज है। फिर होती है चैरकैरोडॉन, मतलब क्या होगा, कैरकैरोडॉन है ना, great white shark, great white shark मतलब वाइट कलर की होगी और डॉन है बेटा, फिर से डॉन आया मतलब खतरनाक, और खतरनाक मतलब क्या, कॉन्ड्रिक्थाइज। फिर चिमायरा, ये मैं तुम्हें लर्न करवाती हूँ वाई दिस इज इम्पोर्टेंट। ये इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि मैं बताती हूँ, it is a connecting link, आगे की उसमें बताती हूँ स्लाइड में, ठीक है। फिर जो मराइन फिशेस होती हैं, ठीक है, अब जो देखो एक्चुअल में क्या है कि जो बोनी फिश है, मतलब जो ऑस्टिकथाइज है, वो क्या होता है, ठीक है। ऑस्टिकथाइज जो होते हैं ये मराइन भी हो सकते हैं, मतलब सॉल्टी वाटर में भी मिलते हैं, और ये क्या हो सकते हैं, फ्रेश वाटर में भी मिल सकते हैं। इस चीज को ध्यान रखना। तो मराइन मतलब जो सॉल्टी वाटर में बोनी फिशेस मिलती है वो एक्सोसीटस है, फ्लाइंग फिश है। इसके जो फिन है वो पंख की तरह दिखते हैं, विंग्स की तरह दिखते हैं, तो ऐसा लगता है कि ये उड़ रही है, एक्सोसीटस फ्लाइंग फिश, ठीक है। फिर एंगुला होती है ईल, और हिप्पोकैम्पस सी हॉर्स। तो जब तुम इलेवेंथ के टेक्स्ट बुक खोलते हो NCERT की, तो जो सबसे पहला डायग्राम दिखता है वो सी हॉर्स का दिखता है। तुमने देखा है वो सी हॉर्स का ऐसा ऐसा डायग्राम होता है, ठीक है। हिप्पोकैम्पस, हिप्पोकैम्पस हमारे ब्रेन के एक पार्ट को भी हिप्पोकैम्पस बोलते हैं। इसे सी हॉर्स क्यों बोला? क्योंकि ये मराइन है, सी में रहता है, और हॉर्स इसलिए बोला क्योंकि थोड़ा थोड़ा हॉर्स जैसा इसका फेस होता है, हॉर्स जैसा दिखता है। इसके बारे में स्पेशल बात ये है कि इसमें मेल में मैटरनल कैरेक्टर होता है, मतलब इसका जो मेल होता है वो एग को क्या करता है बेटा, टेक केयर करता है, और बेबी इसमें डेवलप होता है, ठीक है, इसके पाउच में। तो मेल में मैटरनल इंस्टिंक्ट है, ठीक है। चलो fresh water members, fresh water members क्या होते हैं? तो, तो इसको याद करना बहुत जरूरी है। इसको या तो तुम यहाँ याद कर लो, या तो फिर तुम्हें strategies for the enhancement of food production में एक्वाकल्चर पिसीकल्चर में याद करना ही है कि फ्रेश वाटर में कौन से होते हैं, रोहू, कतला, कॉमन कार्प है ना, मगूर है ना, मृगाल, वैलेगोनिया, मलही, ठीक है, एक्वेरियम। अब ऐसी फिशेस होती है जिनको एक्वेरियम में रखते हैं शो करने के लिए कि कितनी सुंदर फिश है, ठीक है। तो बीटा एक फिश होती है, फाइटिंग फिश। जब हम इसको किसी के भी साथ एक्वेरियम में रखते हैं तो ये सारी मछलियों से लड़ाई करती है, इसीलिए इसको फाइटिंग फिश बोला। टेरोफाइलम एंजल फिश है ना, बड़ी सुंदर सी होती है, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, एंजल फिश बोलते हैं, ठीक है। तो ये मैंने तुम्हें बता दिया है कि प्लेकॉइड स्केल कॉन्ड्रिक्थाइज में मिलेंगी। इसके अलावा जो तुम्हें एक और बात मुझे बतानी रह गई है वो ये है बेटा कि ये क्या होते हैं, ये कोल्ड ब्लडेड होते हैं, पोइकिलोथर्म्स होते हैं। मतलब जिस टेम्परेचर में तुम इसको रखोगे उस टेम्परेचर में क्या होगा, मतलब ये अपना बॉडी टेम्परेचर अपने एम्बिएंट टेम्परेचर के अकॉर्डिंग चेंज कर लेती है, मतलब अपने बॉडी टेम्परेचर को नहीं रेगुलेट कर पाती। मतलब देखो तुम, तुम्हें डेजर्ट में रखूंगी तो भी तुम्हारा टेम्परेचर यही है, तुम्हें है ना पोलर रीजन पे रखूंगी तब भी तुम्हारा टेम्परेचर ये है। पर फिशेस क्या होती हैं, पोइकिलोथर्म्स होती हैं, कोल्ड ब्लडेड होती है, मतलब जैसे इन्वायरमेंट में रखोगे इनका बॉडी टेम्परेचर भी उसके अकॉर्डिंग चेंज होता जाएगा। और अगला बहुत इंपॉर्टेंट है कि क्लैस्पर किस में मिलता है, तो कॉन्ड्रिक्थाइज में मिलता है। चाइमेरा जो रैट फिश है इसको किंग ऑफ हेरिंग्स बोलते हैं या फिर गोस्ट फिश बोलते हैं। It is the connecting link between bony and cartilaginous fishes. तो देखो आती कॉन्ड्रिक थाइज में है, पर तुम्हें याद रखना है कि ये कनेक्टिंग लिंक है बिटवीन, है ना, bony fishes and cartilaginous fishes, ठीक है। इसमें क्यों ऐसा क्यों है? क्योंकि कार्टिलेजिनस में तो क्या होता है कि ओपरकुलम क्या रहता है, एब्सेंट रहता है, है ना, लेकिन इसमें ओपरकुलम प्रेजेंट रहता है, फिर भी ये कार्टिलेजिनस है, मतलब बता रही है कि इससे ये कैसे इवॉल्व हुए हैं। दूसरी बात बेटा देखो, ये रहा स्कॉलिडॉन, देखो स्कॉलिडॉन, देखो दिस इज व्हाट शार्क, और ये प्रिस्टिस है, सॉ फिश है, देखो आरी की तरह है, तो ये दोनों डॉन है, तो ये कार्टिलेजिनस फिशेस हैं। ऑस्टिकथाइस तुम्हें बता लिया, इसको हमेशा स्विम नहीं करना पड़ता है, क्योंकि इसको स्विम इसलिए नहीं करना पड़ता है क्योंकि इसके पास एयर ब्लैडर और ओपरकुलम रहता है, ठीक है। दिस इज हिप्पोकैम्पस, ये NCERT के पहले पेज पे बना है, और ये कतला है, इसको लोग खाते हैं, ठीक है। हिप्पोकैम्पस को क्या बोलते हैं? सी हॉर्स बोलते हैं या फिर प्रेग्नेंट मेल बोलते हैं। सी वाटर में रहता है, वर्टिकल पोजीशन में स्विम करता है। इसके पास एक पाउच होता है अपने एब्डोमेन पे जिसको ब्रूड पाउच बोलते हैं, जिसमें मेल क्या करता है, एग को कलेक्ट करता है, ठीक है। फिर लेबियो को रोहू बोलते हैं या फिर इंडियन कार्प बोलते हैं, ये फ्रेश वाटर है। क्लैरियस को कैटफिश या फिर मगूर बोलते हैं। कतला तो तुम्हें पता ही है, बेटा हो गई fighting fish, aquarium fish, Pterophyllum angel fish या फिर एक्वेरियम। अब ये दोनों NCERT में नहीं है पर एग्जाम पूछे गए हैं कि जो लेटिमेरिया होता है ये क्या होता है, इसको सीलोकैंथ भी बोलते हैं। जब हम इवोल्यूशन चैप्टर पढ़ रहे थे तब हमने पढ़ा था कि सीलोकैंथ क्या होता है। तो ये लिविंग फॉसिल है, मतलब इसके आसपास वाले सब मर गए पर ये आज जिंदा है। And it is oldest living vertebrate. This is very important, it is not mention in NCERT, पर ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। देखो मैंने तुम्हें बोला था कि मेरे नोट्स से ज़्यादा तुम्हें कुछ और पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, क्योंकि मैंने तुम्हें NCERT भी कवर करवा दी और NCERT के बाहर का जो इंपॉर्टेंट है वो भी, इससे ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ना है, ठीक है। फिर जो गैम्बूशिया होती है दैट इज लार्वी पैरस फिश, ठीक है। लार्वी पैरस मतलब ये क्या करती है, मस्किटो लार्वे को खाती है, ठीक है। अब आ जाओ बेटा, अब हम पढ़ेंगे टेट्रापोड्स, ठीक है। हमने फिशेस पढ़ ली है, ठीक है, अब हमें टेट्रापोड्स पढ़ना है और ये चार्ट के बाद अपना चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। तो इसको जरा पाँच मिनट में पूरा चार्ट समझ लो तो हमें पूरा परम याद हो जाएगा। तो देखो कॉर्डेटा के, सॉरी, जब वर्टिब्रेटा पढ़ते हैं टेट्रापोड्स, तो इसको याद कैसे रखते हैं, इसको याद रखते हैं परम, ठीक है। परम आनंद की प्राप्ति हुई तो परम। पी से होता है पाइसेस, हमेशा ए ए में कंफ्यूजन होता है कि पहले एम्फीबिया आएगा कि एव्स आएगा, तो याद रखना पहले एम्फीबिया आता है, रेप्टाइल, एव्स और मैमल्स, ठीक है। ये तुम्हें अपन को पढ़ना है। तो अब हमने, मैंने इसका चार्ट बना दिया है ताकि तुम्हें इजीली डिफरेंस याद रहे, और तुम्हें ये चार्ट कहीं लिख के तो आना नहीं है, तुम्हें तो बस समझना है, ठीक है, ताकि तुम्हें ये लर्न हो जाए, ठीक है। इसको जल्दी से समझ लो। और कल की क्विज होगी जो शाम को सात बजे, मैं उसके लिए पहले ही बता रही हूँ कि NCERT में जितने भी नाम और साइंटिफिक नेम दिए हैं वो पढ़ के आना, हो सकता है डायग्राम बाहर का आ जाए लेकिन तुम्हें साइंटिफिक नेम बताना पड़े, पर सारे साइंटिफिक नेम वही पूछे जाएंगे जो क्या रहेंगे, NCERT में रहेंगे, ठीक है। तो देखो कौन कहाँ मिलता है, तुम्हें सब कुछ पता है। ये मछली है, इसमें तुम इमेजिन कर लो फ्रॉग, इसमें एग्जाम इमेजिन कर लो टर्टल या फिर है ना कुछ भी, क्रोकोडाइल इमेजिन कर लो थोड़ा सा, एव्स मतलब बर्ड्स और मैमल मतलब तुम। अब इससे तुम्हें ही अपने आप सारे आंसर्स पता चल जाएंगे। देखो हैबिटेट, पाइसेस क्या है, मछली जल की रानी है, पानी में ही मिलेगी। एम्फीबियन का नाम एम्फीबियन क्यों है, एम्फीबियन मतलब ड्यूअल इन्वायरमेंट में रह सकता है, ये पानी में भी रह सकता है, जमीन पे भी रह सकता है। रेप्टाइल हमेशा टेरेस्ट्रियल होते हैं, एव्स है ना, बर्ड हमेशा टेरेस्ट्रियल होते हैं। बर्ड पानी में रहती है क्या, तुम क्या हो, टेरेस्ट्रियल हो, ठीक है। तो तुम बेटा बस इसको समझ जाओ, ठीक है, इसको बस इमेजिन करो, इन पांचों को इसमें लर्न करने की जरूरत नहीं है। यूरिनरी ब्लैडर एब्सेंट, इसको यूरिन कर, यूरिन स्टोर करने की क्या जरूरत है, पानी में है बेटा, है ना, वहीं पे यूरिन कर दो, किसी को पता नहीं चलेगा कि कर दी है। बहुत बच्चे स्विमिंग, स्विमिंग पूल में भी ऐसा करते हैं कि यूरिनरी ब्लैडर का यूज़ नहीं करते हैं, ठीक है। तो तुम तब क्या बन गए, पाइसेस बन गए। एम्फीबियंस में यूरिनरी ब्लैडर इज प्रेजेंट, पर रेप्टाइल्स और एव्स में एब्सेंट है। तभी तो बर्ड कभी भी ऊपर से पुचुक कर देते हैं, तुम्हें पता ही तो है, रेप्टाइल्स में और एव्स में एब्सेंट है, ठीक है। जो मैमल्स रहते हैं, ठीक है, मैमल में यूरिनरी ब्लैडर प्रेजेंट है, तुम सब में प्रेजेंट ही है। चलो रेस्पिरेटरी ऑर्गन, रेस्पिरेटरी ऑर्गन क्या होते हैं, ठीक है, रेस्पिरेटरी ऑर्गन फिशेस में तो गिल्स होते हैं क्योंकि पानी में रहता है, लेकिन एम्फीबियन में थोड़ा सा एक्स्ट्रा है कि अगर लार्वा है, एम्फीबियन का लार्वा है मतलब पानी में रहेगा, पानी में रहेगा तो इसके पास गिल्स होंगे, है ना, लेकिन जो इसका एडल्ट है वो ज़मीन पे रहेगा तो वो स्किन से भी कर सकता है और लंग से भी कर सकता है, ठीक है। चलो रेप्टाइल्स पे आ जाओ। रेप्टाइल्स में क्या होते हैं, लंग्स होते हैं। तुम्हें पता है, बच्चों से ऐसा रैंडमली पूछ लो, तुम्हें क्या लगता है क्रोकोडाइल के पास लंग है क्या? बच्चे बोलते हैं नहीं मैम क्रोकोडाइल के पास लंग हो सकता है क्या? नहीं, ऐसा नहीं है बेटा, रेप्टाइल्स में लंग्स रहते हैं। बर्ड छोट देखो कितनी छोटी होती है, पर बर्ड में भी क्या रहता है, ठीक है, लंग्स रहती हैं। मैमल्स में भी क्या रहता है, ठीक है, मैमल्स में भी लंग्स रहती हैं। अगला पॉइंट आ जाओ बेटा, अगले पॉइंट पे आ जाओ, ठीक है। अगला पॉइंट क्या है, अगला पॉइंट कौन सा है बेटा, जल्दी से बताओ। अगला पॉइंट है एक्सोस्केलेटन। इनमें अभी बताया डर्मल स्केल्स रहती है, प्लेकॉइड स्केल है फॉर एग्जाम्पल। बताओ कौन सी स्केल मिलती है बोनी फिशेस में? एम्फीबियंस में तो क्या होता है, एक्सोस्केलेटन इज एब्सेंट, ठीक है, इसमें एक्सोस्केलेटन सॉरी रहता ही नहीं है, ठीक है। रेप्टाइल्स में एपिडर्मल स्केल रहती है, तुम देखना क्रोकोडाइल के ऊपर ऐसे अजीब सी स्किन होती है, एपिडर्मल स्केल, डर्मल के ऊपर स्केल, स्किन के ऊपर स्केल्स है।
एव्स के पास क्या रहता है, फेदर्स रहते हैं, उड़ते हैं वो, है ना। फिर उसके बाद मैमल्स, विंग्स और फेदर में भी डिफरेंस है। विंग मतलब पंख, जिससे लिम्स मॉडिफाइड है और वो उड़ पा रहे हैं। फेदर मतलब क्या होता है, फेदर तो उसके ऊपर जो कवरिंग होती है ना फर की, दैट इज फेदर, ठीक है। फेदर और विंग्स में डिफरेंस होता है, बच्चों को पता ही नहीं होता बेटा, तुम्हें पता होना चाहिए। हेयर और नेल अपने में एक्सोस्केलेटन है। अब देखो इसमें कैसे याद करोगे कि परम लिख तो दिया, अब परम में तुम ये याद रखना कि ये जो आगे के तीन होते हैं, ठीक है, दे आर कोल्ड ब्लडेड। आगे के तीन कोल्ड ब्लडेड है, मतलब जिस एनवायरनमेंट में इनको रखोगे इनका टेम्परेचर वैसा हो जाएगा। तो पार कोल्ड ब्लडेड है, एम क्या होते हैं, वार्म ब्लडेड है, मतलब कैसे भी टेम्परेचर में रखो इनके पास इनफ एनर्जी है कि ये अपना टेम्परेचर को मेंटेन कर लेते हैं, ठीक है। हाँ मैं बेटा सेंड कर दूंगी पीडीएफ तुम्हें, ठीक है। तो ये अपने आप का टेम्परेचर मेंटेन कर पाते हैं, ठीक है। तो जो जिनका कांस्टेंट बॉडी टेम्परेचर रहता है इनको होम्योथर्म्स बोलते हैं, इनको एंडोथर्मिक बोलते हैं या वार्म ब्लडेड बोलते हैं। देखो यहाँ पे लिखा है। पर जो ये है बेटा, जो ये पाइसेस और एम्फीबियंस और रेप्टाइल्स हैं, ये बॉडी टेम्परेचर नहीं मेंटेन करते, इनको पोइकिलोथर्म्स, कोल्ड ब्लडेड या फिर एक्टोथर्मिक बोलते हैं। अब किडनी की बात आई, जब किडनी की बात आई तो मैंने तुम्हें बता ही दिया था कि प्रोटोनेफ्रिक किडनी वो किस में मिलती है, जो बहुत प्रिमिटिव है, है ना, बहुत प्रिमिटिव है। अब तो थोड़े एडवांस हो गए तो इनमें मीजोनेफ्रिक मिलेंगी, और आखिर मतलब देखो पी ए और ए में मीजो मिलेगी, ठीक है, और राम में क्या मिलेगी, मेटानेफ्रिक मिलेगी। इसको ऐसे याद करो, ठीक है। फिर उसके बाद आ जाओ वापस से परम पे, ठीक है। तो extra embryonic membrane, extra embryonic membrane P A और ए में एब्सेंट है, राम में प्रेजेंट है एक्स्ट्रा एमनियोटिक मेम्ब्रेन। तो अगर कोई तुमसे पूछे कि ये जो परम है इसको क्लासिफाई करो on the basis of what, on the basis of extra embryonic membrane, तो कैसे क्या क्लासिफाई करोगे कि अगर एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन नहीं है तो उसको ए एमनियोट्स बोलोगे, क्या बोलोगे, एनएमनियोट्स बोलोगे, और जिसमें एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन प्रेजेंट है उसको एमनियोट बोलोगे। तो पाइसेस और एम्फीबियंस दे आर एनएमनियोट्स, और रेप्टाइल्स, एम्फीबियंस और मैमल्स दे आर एमनियोट्स, इसको ध्यान रखना, ठीक है। एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट क्या होता है, ये पानी में रहेगा तो अमोनोटेलिक होगा मेनली, फिर ये पानी में नहीं रहता बेटा, एम्फीबिया कभी रहता है कभी नहीं रहता है, तो ये यूरियोटेलिक होता है। इनको पानी बचाना है रेप्टाइल को और एव्स को, तो इनका यूरिक एसिड रहता है, और मैमल्स का क्या रहता है, यूरिया रहता है। हार्ट चेम्बर की बात करो तो मैंने तुम्हें बताया कि टू थ्री थ्री फोर फोर, मतलब पाइसेस में दो हार्ट चेम्बर रहते हैं, एक एट्रिया रहता है एक वेंट्रिकल रहता है। ऐसे हार्ट को हम क्या बोलते हैं, ऐसे हार्ट को हम वीनस हार्ट बोलते हैं, ठीक है। जो तीन है बेटा, जो ये थ्री है इसको क्या बोलेंगे, दो एट्रिया और वन वेंट्रिकल, इन दोनों में तीन है तो दो एट्रिया रहता है और एक वेंट्रिकल रहता है। पर रेप्टाइल्स में एक एक्सेप्शन है, दैट इज क्रोकोडाइल। क्रोकोडाइल के पास चार चेम्बर्ड हार्ट रहता है। फिर इन दोनों में तो चार चार है, दो एट्रिया और दो वेंट्रिकल्स। फिर अगर हार्ट चेम्बर के बेसिस पे हम सर्कुलेशन पढ़ना पढ़ना है तो क्या पढ़ोगे, ठीक है। तो जो सर्कुलेशन होता है वो क्या होता है, सिंगल सर्कुलेशन होता है। अब दो तो चेम्बर है, अब इनमें तीन होता है चेम्बर, इसीलिए इनकम्प्लीट तो होगा पर मिक्स्ड डबल सर्कुलेशन होगा। मिक्स हो जाएगा ना ब्लड, क्योंकि दो है एट्रियम, एक ही है बेटा वेंट्रिकल, तो मिक्स हो जाएगा। Mix double ventricle double circulation incomplete, पर इसमें चार चेम्बर है तो कंप्लीट डबल सर्कुलेशन होगा इन दोनों में, ठीक है। साइनस विनोसस किसमें होगा? साइनस विनोसस लोअर वर्टिब्रेट्स में होता है, मतलब पाइसेस में और एम्फीबियंस में क्या होगा बेटा, साइनस विनोसस होगा। इसमें रिड्यूस हो जाएगा और बड़े होके साइनस विनोसस एब्सेंट हो जा रहा है हायर एनिमल्स में, ठीक है। फिर नेक्स्ट पे आ जाओ, hepatic portal system present, present और वेल डेवलप्ड, तो ये इतना इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं है, ठीक है। रीनल पोर्टल सिस्टम नहीं मिलता एव्स और मैमल्स में, ये याद रखना। ईयर के बारे में NCERT ने बड़ा एम्फेसिस किया है, ईयर के बारे में बड़ा एम्फेसिस किया है कि जो ईयर होता है ये इंटरनल होता है, मतलब बाहर से तुम्हें मछली का ईयर नहीं दिखता। तुमने कभी मछली में ऐसा पिन्ना देखा है क्या? मछली ऐसी दिखती है क्या कभी? मछली ऐसी नहीं दिखती है, तो इसका ईयर कंप्लीटली इंटरनल है। लेकिन जो एम्फीबिया है इसमें इंटरनल भी होता है और मिडिल भी होता है, ठीक है। फिर इसमें क्या होगा बेटा, इसमें क्या होगा, रेप्टाइल में ईयर तो कंप्लीट रहेगा लेकिन ईयर पिन्ना नहीं रहेगा, ठीक है। रेप्टाइल में ईयर पिन्ना नहीं, बस ऐसा होल रहता है, ठीक है। फिर उसके बाद इसमें भी होल रहता है, बर्ड में भी ईयर पिन्ना नहीं मिलता है, लेकिन मैमल्स में ईयर पिन्ना मिलता है। तो क्या हम ऐसा बोल सकते हैं क्या कि ear pinna is the characteristic feature of mammal, ऐसा बोल सकते हैं क्या? ईयर ऑसिकल्स इसमें एब्सेंट रहते हैं, इसमें सिंगल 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 और इसमें तीन, मेलियस इनकस स्टेप्स। स्कल के बारे में एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है, तो तुम या तो ये याद कर लो कि मोनोकॉन्डोलिक कौन से होते हैं या तो डाइकॉन्डोलिक कर लो। तो ऐसा याद कर लो कि जो एम्फीबियंस हैं और मैमल्स है, आम, ये इनके पास डाइकॉन्डाइलिक स्कल है, मतलब दो कॉन्डाइल्स प्रेजेंट है, बाकी सब में मोनोकॉन्डाइलिक है। क्रेनियल नर्व इसमें दस दस बारह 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 पेयर, ठीक है। फिर और क्या है, कौन कब इवॉल्व हुआ था ये जानना जरूरी है, ठीक है। तो पाइसेस डिवोनियन पीरियड में इवॉल्व हुए थे, है ना। तुम अभी पीरियड याद कर लो, जो इलेवेंथ वाले हैं, ट्वेल्थ में तुम्हें बता दूंगी पीरियड्स, ठीक है। जो एम्फीबियंस है वो कार्बोनिफेरस में हुए थे, रेप्टाइल्स मीजोजोइक में हुए थे, एव्स सीनोजोइक में हुए थे और मैमल्स भी सीनोजोइक में हुए थे। रिप्रोडक्शन क्या है, वीवी भी है, ओवी भी है, ठीक है। फिर इसका क्या है, सिर्फ ओवी पैरस या ओ ओ वी वी पैरस, ठीक है। इसका क्या है बेटा, ओवी पैरस और सम ओ ओ वी वी पैरस, ओवी पैरस। इसका गलत लिखा है, इट इज वी वी पैरस, इसका होगा वी वी पैरस, ठीक है। चलो अब इनके एग्जाम्पल करते हैं। सॉ फिश, डॉग फिश, ये तो तुम्हें सारे पता ही है पाइसेस के एग्जाम्पल। टोड जो होता है, फ्रॉग जो होता है, ट्री फ्रॉग जो होता है, सैलेमेंडर जो होता है, ये एम्फीबियन का एग्जाम्पल है। रेप्टाइल्स के क्या क्या एग्जाम्पल्स होते हैं, जितनी भी लिजार्ड, टर्टल, टॉर्टोइज आते हैं, ये सब रेप्टाइल्स का एग्जाम्पल है। स्नेक्स रेप्टाइल का एग्जाम्पल है। तो मैं बता देती हूँ स्नेक्स के बारे में एक क्वेश्चन एग्जाम में पूछते ही हैं कि पॉइजनस स्नेक कैसा है, नॉन पॉइजनस स्नेक कौन सा है। इनको लर्न कर लेना, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी इंपॉर्टेंट है। क्रो, पिजन, तोता उड़, मैना उड़, है ना, कबूतर उड़, पैरेट उड़, ऑस्ट्रिच उड़, जो भी उड़ता है बेटा सब एव्स है, ठीक है। इनके साइंटिफिक नेम याद करना। कल मैंने पता चला एक पैरेट की फोटो दे दी, तुम्हें क्या बताना है पैरेट का साइंटिफिक नेम क्या है, तो कल के लिए अच्छे से प्रिपेयर करके आओ, ठीक है। फिर मैमल में क्या आते हैं, camel, cat, dog, rat, lion, elephant, monkey और ब्लू व्हेल। तो लार्जेस्ट मैमल कौन है अर्थ पे? लार्जेस्ट मैमल है ब्लू व्हेल, पर ये एक्वेटिक मैमल है, बहुत बड़ी होती है। लेकिन यही कोई तुमसे पूछे कि लैंड पे रहने वाला सबसे बड़ा मैमल कौन सा है, तब एलिफेंट बोल देना बिना सोचे समझे, ठीक है। अब एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है कि व्हाट इज दिस क्लोका। ये क्लोका क्या होता है? तो क्लोका क्या होता है, एक कॉमन ओपनिंग रहती है, तीन सिस्टम जहाँ ओपन होते हैं उसको क्लोका बोलते हैं। एलिमेंट्री कैनाल, यूरिनरी सिस्टम और रिप्रोडक्टिव सिस्टम, मतलब डाइजेस्टिव, यूरिनरी, रेस्पिरेटरी, तीनों की एक कॉमन ओपनिंग होती है। इसको क्या बोलते हैं बेटा? इसको हम क्लोका बोलते हैं। क्लोका के बारे में इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। दूसरी बात, कल फोटो वोटो तो तुमसे कल ही पूछेंगे। एग्जाम में सबसे ज़्यादा पूछा जाता है कि लिम्बलेस एम्फीबियन किसको बोलते हैं, तो इक्थायोफिस को लिम्बलेस एम्फीबियन बोलते हैं, ठीक है। रेप्टाइल्स में कोई कभी पूछ ले कि स्केल्स को और क्या बोलते हैं, तो स्केल को स्क्यूट बोलते हैं। फिर उसके बाद क्या होता है कि जो रेप्टाइल होते हैं उनकी एक आदत होती है स्किन को झड़ने की। जैसे ही एटमॉस्फेयर या इन्वायरमेंट चेंज होता है, इनकी जो outer covering of the skin होती है ना, इसको ये शेड कर देते हैं, ठीक है। तो तुमने सुना होगा मम्मी पापा से केचुली, मतलब स्किन क्या करते, जो, जो स्नेक होता है ये क्या करता है, अपनी स्किन को शेड करता है, तो पूरी एक केचुली निकलती है उसकी, ठीक है। और क्या क्या ज़रूरी है बेटा इसमें मैं बता देती हूँ।
याद कर लेना बेटा, लिजार्ड, गार्डन लिजार्ड कौन सी है, ट्री लिजार्ड कौन सी है, ठीक है। पॉइजनस स्नेक कौन कौन से होते हैं, नाजा, क्रेट और वाइपर, इन्होंने काट लिया तो नहीं बचोगे, बाकी सब तो नॉन पॉइजनस ही होते हैं। नाजा नाजा गाना मत गाना शुरू कर देना, ठीक है। वाइपेरा एक वाइपर स्नेक होता है, ये बहुत ज़्यादा पॉइजनस होता है, इसका जो पॉइजनस होता है वो हीमोटॉक्सिक और कार्डियोटॉक्सिक होता है, हार्ट अटैक से डेथ हो जाती है। इसका जो पॉइजन होता है बेटा क्रेट का, बेंगेरस का, न्यूरोटॉक्सिक, नर्वस सिस्टम को अफेक्ट करता है। इंडियन कोबरा, कोबरा से सब इसीलिए डरते हैं बेटा, न्यूरोटॉक्सिक, काटने के बाद बचना बहुत मुश्किल है, ठीक है। ये सब बताया है। इसके बारे में एक चीज़ बताया, रेटल स्नेक, ठीक है। रेटल स्नेक क्यों बोलते हैं, क्योंकि एक आवाज़ करता है रेट रेट रेट, ऐसी आवाज़ करता है, ये पॉइजनस है। अजगर, अजगर के बारे में क्या इंपॉर्टेंट है, that it is largest non poisonous snake, ठीक है। Largest non poisonous snake 25 feet का होता है, मतलब तुम्हें एक के ऊपर एक 5 बार खड़ा कर दो ना, इतना बड़ा, तो तुम्हें एक ही बार में खा जाएगा। कौन? अजगर, इसीलिए इससे तो बहुत ही ज़्यादा डरते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद आ जाओ, एक स्नेक होता है बेटा, ये इसके एग्जाम में नहीं आएगा, सुन लो, म्यूकोसस, रेड स्नेक है, रेड को खाता है, तो ये फार्मर का फ्रेंड होता है कि कभी गेहूं की जब खेती वेती होती रहती है तो ये आके क्या करता है, रेड्स को खा जाता है, ताकि रेड्स क्या करे, खराब ना करे, है ना, उसकी फसल को। न्यूमैटिक मतलब क्या होता है, एयर कैविटी। तो बर्ड के बारे में एक स्पेशल बात यह है कि उसमें न्यूमैटिक बोन्स होती है, मतलब उसकी जो बोन होती है वो हॉलो होती है, तभी तो वो उड़ पाता है। इतनी भारी भारी बोन्स लेकर कौन ही उड़ पाएगा, ठीक है। उसके बाद बर्ड्स के पास टीथ नहीं होते, इनके पास बीक होती है, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि सारे बर्ड्स उड़ पाए, ठीक है, ठीक है। प्रेजेंस ऑफ फेदर्स, कुछ फ्लाइटलेट्स बर्ड भी होते हैं। ऑस्ट्रिच, इसका मतलब जब चिड़िया उड़ मैना उड़ खेलो तो कभी कोई ऑस्ट्रिच बोर्ड ले तो उसको उड़ा मत देना, नहीं तो आउट हो जाओगे, ठीक है। चलो और आगे चलते हैं बेटा। स्किन क्या होती है, ड्राई होती है, क्योंकि इसमें ग्लैंड्स नहीं होती, सिर्फ एक जगह ग्लैंड प्रेजेंट होती है, oil gland, base of the tail. जो पूंछ है वह ना, थोड़ा सा ऐसे पूंछ जैसा फेदर निकला हुआ दिखता है, वहां पे ऑयल ग्लैंड प्रेजेंट होती है, ठीक है, ये याद रखना, ठीक है, ठीक है। और जो डाइजेस्टिव ट्रैक्ट होता है उसमें क्रॉप और गिजार्ड होता है। मैम क्रॉप और गिजार्ड तो कॉकरोच में देखने को भी मिलता है, ठीक है। जो क्रॉप और गिजार्ड होता है वो कॉकरोच में भी दिखता है, तुम्हें पता ही है। एयर सैक्स रहते हैं इसमें, है ना, याद रखना, ठीक है। ये अपना नेशनल बर्ड है, तुम्हें पता है कि नहीं पता है?
नेशनल बर्ड, नेशनल बर्ड है, ठीक है। चलो फिर जो बर्ड की स्टडी होती है इसको ऑर्निथोलॉजी बोलते हैं। डॉक्टर सलीम अली का बहुत बार मॉक में क्वेश्चन आता है कि इन्होंने बर्ड्स की बहुत ज़्यादा स्टडी करी थी, ये ऑर्निथोलॉजिस्ट है, इनको बर्ड मैन ऑफ इंडिया बोलते हैं, ठीक है, बर्ड मैन ऑफ इंडिया बोलते हैं। बर्ड्स को क्या बोलते हैं? फेदर्ड बाइपेड्स। दो पैर से चलते हैं ना तो बाइपेड्स, और आगे के लिम्स फेदर में मॉडिफाइड हो जाते हैं, विंग्स में, तो फेदर्ड बाइपेड्स बोलते हैं, ठीक है। तो जो ऑयल ग्लैंड होती है जो पूंछ के नीचे प्रेजेंट होती है उसको प्रीन ग्लैंड बोलते हैं, ठीक है। ये फेदर को ल्यूब्रिकेशन देती है उड़ते टाइम, नहीं तो बेटा फ्रिक्शन हो जाएगा तो उड़ने में प्रॉब्लम आएगी, ठीक है। फिर बर्ड जहाँ से साउंड प्रोड्यूस करती है तो उसके लैरिंग्स को सिरिंग्स बोलते हैं, तभी तो वो गा पाती है, ठीक है। लंग्स स्पॉन्जी होते हैं ताकि भारी ना रहे, भारी रहेंगे तो फिर उड़ नहीं पाएंगे, ठीक है। फिर जो पिजन होता है इसमें क्या होता है, एक क्रॉप मिल्क, ये अपने बच्चे को क्या करता है, खाना लेता है, चबाता है, क्रॉप में डालता है, फिर क्रॉप से वॉमिट निकालता है और अपने बच्चे को क्रॉप का खाना खिलाता है, क्रॉप मिल्क, ठीक है। तो फिर इसमें बर्ड में आरबीसीज क्या रहती है, न्यूक्लिएटेड रहती है। बर्ड्स में आरबीसी क्या रहती है, न्यूक्लिएटेड रहती है। फिर बर्ड में भी स्टर्नम रहता है, तुम्हें पता है जो बर्ड का स्टर्नम रहता है उसको कील बोलते हैं, ये कील को विशबोन बोलते हैं। तो पहले क्या होता था, लोगों को लगता था इस कील को हाथ में लेने से, विश मांगने से विश पूरी होती है, तो कोई कोई लोग बर्ड्स को मार देते थे, कील को निकाल लेते थे और कील से विश मांगते थे, ठीक है। मैमल्स के बारे में तो क्या ही बताएं, मैमल को मैमल क्यों बोला, क्योंकि इसमें मैमरी ग्लैंड है, it is the characteristic feature of mammal. Hair भी कैरेक्टरिस्टिक है मैमल के, और पिन्ना भी कैरेक्टरिस्टिक फीचर है मैमल का, ठीक है। जो भी तुम्हें बारे में पता है वो पता ही है। फिर जो मैमल्स रहते हैं इनकी स्टडी को मैमेलो, मैमेलॉजी बोलते हैं, ठीक है। जो मैमल होते हैं तीन टाइप के होते हैं, प्रोटोथेरियंस, मेटाथेरियंस और यूथेरियंस। ये क्या करते हैं, प्रोटोथेरियंस एग ले करते हैं, मतलब ये क्या होते हैं, ओवी पैरस होते हैं। ओवी पैरस होते हैं मतलब बेटा क्या है, इसका एग्जाम्पल है platypus, duck billed platypus, it is oviparous. Metatherian है मतलब जो, अ, है तो विविपैरस, ओ विविपैरस है, मतलब बच्चे को बर्थ दे दिया पर जो डेवलपमेंट है वो बॉडी के अंदर नहीं हुआ, वो डेवलपमेंट बॉडी के बाहर पाउचेस में हुआ। तो इसका एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, कैंगरू। तो जितने भी मेटाथेरियंस है ये मेनली कैंगरू वगैरह ऑस्ट्रेलिया में मिलते हैं। यूथेरियंस मतलब हम, है ना, बॉडी विविपैरस है, बॉडी का जो डेवलपमेंट है बेबी का बॉडी के अंदर है, ठीक है। तो ये हो गया ऑर्निथोरिंकस, प्लेटिपस, ये होता है ओवीपैरस, ठीक है, ये कनेक्टिंग लिंक हो जाएगी एक टाइप से, ठीक है। फिर ये हो जाएगा मैक्रोपस, कैंगरू, मेटाथेरियन। फिर ये है फ्लाइंग फॉक्स, टेरोपस। कल मैं फोटो दूंगी बेटा फ्लाइंग फॉक्स का, तुम्हें लिखना है टेरोपस है, ठीक है। फिर अपना मुझे बताओ नेशनल एनिमल कौन सा होता है, कमेंट बॉक्स में बताओ नेशनल एनिमल कौन सा है, ठीक है।
तो यहाँ अपनी क्लास कंप्लीट हो गई है बेटा। हमने पाँच दिन में पूरा Animal Kingdom कंप्लीट कर दिया है, फाइव दिन में Animal Kingdom कंप्लीट कर दिया है। ये जो भी बेटा पीडीएफ है ये आप लोगों को मिल जाएगा, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये पीडीएफ मिल जाएगा। कल शाम को सात बजे फिर से मिलेंगे पहचान कौन सीरीज के साथ। रात को ग्यारह बजे अनअक-, अपनी Unacademy ऐप पे नॉक्टर्नल मॉक होगी। सभी बच्चे टाइम पे ग्यारह बजे नॉक्टर्नल मॉक में आ जाए। चलो डिनर कर लो, रेस्ट कर लो। कब मिलेंगे? रात को ग्यारह बजे नॉक्टर्नल मॉक में। चलो बच्चों, bye bye, take care, good night. अगर सेशन बढ़िया लगा हो तो लाइक कर दो, है ना। ओके बच्चों।